Okay, so good morning all of you. अभी तक का जो पेपर था सब ऐसे ही था, चुन्नू मुन्नू पेपर था। अब जो तुम लोगों को करना है वो है CM2 Financial Engineering and Loss Reserving। तो <clears throat> तीन चार बात हम बहुत क्लियर कर देना चाहते हैं डे वन पे ही। ये पेपर इतना आसान नहीं है, मतलब इसको करने के लिए हम लोग को ढाई महीने ही लगेंगे, 2.5 मंथ्स, ठीक है, 2.5 मंथ्स ही लगेंगे। And I am very happy कि तुम लोग सबने समझा और तुम लोग सब डे वन से सारा क्लास अटेंड कर रहे हो। अभी भी देखो बहुत लोग आएंगे एक महीना बाद, हमको शुरू करना है दो महीना बाद, बट ठीक है। बट ढाई महीना में इस सिलेबस को खत्म करना एक चीज होता है, और जो एग्जाम में जो सम्स आएगा वो थोड़ा अलग टाइप का आता है। जैसे पहले क्या होता था, पहले मतलब जो करवाते थे उसी से आता था, बट अभी क्या हो गया, इसमें इतना नया नया टाइप का सम्स बनने लग गया है, ठीक है। फाइनेंस साइड से वो लोग अलग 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 टाइप का क्वेश्चन बना बना के दे रहे हैं, तीन चार चैप्टर्स को क्लब कर रहे हैं, तीन चार चैप्टर्स को क्लब करके एक क्वेश्चन बना रहे हैं। एंड तुम लोग अगर CM2 में है तो ऑब्वियस बात है तुम लोग पहले एक दो पेपर दे चुका है, तो you already know the pattern कि इसमें ऐसा कोई सेट मार्क्स नहीं होता है कि इस चैप्टर से इतना नंबर का आएगा ही आएगा। CM2 सबसे ज्यादा अंडररेटेड पेपर है। पीपल दे फील कि नहीं, आ, CS2 ज्यादा डिफिकल्ट है। CS2 अगर देखोगे तो उसका वॉल्यूम बहुत ज्यादा है, बट CM2 बहुत डिफिकल्ट एग्जाम है। अब इसको स्मूथ आउट कैसे करेंगे? सबसे पहले तुम लोग को सारा क्लास अटेंड करना है। अगर तुम लोग ए टू जेड सारा क्लास कर लिया तो तुम लोगों को कहीं पर कोई भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं फील होगा, ठीक है। CM2 में पास होना बहुत ईजी है, स्कोर करना बहुत डिफिकल्ट है। माने if you see there are 21 chapters, तो अमंग द 21 चैप्टर्स तुम लोग को approximately 60 to 70% of the portions are very easy. माने उसमें अगर कोई बच्चा मार्क्स लूज कर रहा है तो मेरे को फिर उस पर डाउट होगा कि इसमें मार्क्स लूज कैसे कर सकता है इतना अच्छा से कराने के बाद में। जैसे CM2 के कॉम्पोजिशन में, CM2 के कॉम्पोजिशन में अगर हम लोग देखेंगे तो तुम्हारा <clears throat> सबसे पहले जो एक चैप्टर है जिसका नाम है स्टोकैस्टिक इंटरेस्ट रेट मॉडल्स, ठीक है, माने बहुत ही फुद्दू सा चैप्टर है जिससे लास्ट दो अटेम्प्ट से भर भर के क्वेश्चन आ रहा है। ये चैप्टर पहले CT1 में था, माने एकदम जो बेसिक पेपर होता है उसमें था, बट वहां पर फिट नहीं बैठ रहा था तो उसको वहां से यहां पर लेके आए हैं। और कहा जैसे CM2 में जो चैप्टर्स थे वो तो थे ही, ठीक है। पहले इसका नाम था Financial इकोनॉमिक्स, अभी Financial Engineering and Loss Reserving। नाम देखो कितना ढांसू सा रखा है, तो डर तो बच्चा को ऐसे ही लगेगा। ये चैप्टर बहुत स्कोरिंग है, बट ये CT1 से आया है। उसके बाद में जो बेसिक futures का नॉलेज था, futures का नॉलेज था, forward का नॉलेज था, वो पहले CT1 में था, अब वहां से इसमें आया है। मैंने first time you are expose to the stock markets world, ठीक है, कैपिटल मार्केट्स का जो वर्ल्ड है, फर्स्ट टाइम तुम लोग को पूरा Actuaries में इस, इसमें इंट्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। अब जैसे जो बॉन्ड मार्केट है, तुम लोग CT1 में वो जो करता है ना, प्रेजेंट वैल्यू निकालना, यील्ड निकालना, वो सब बॉन्ड मार्केट हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। कोई भी ऐसे बोलेगा ना बॉन्ड मार्केट तो घबराना मत, बॉन्ड मार्केट मतलब हम लोग पढ़ चुके हैं बॉन्ड्स के बारे में, बॉन्ड्स, प्रॉपर्टी, इक्विटी के बारे में पढ़ चुके हैं। उसके बाद में स्कोरिंग क्यों है, दो इजी टॉपिक्स, दो इजी टॉपिक्स तुम्हारा आया है सी टी सिक्स से। जैसे एक है तुम्हारा रन ऑफ और एक है तुम्हारा रूइन थ्योरी, ठीक है। तो ये दोनों जो टॉपिक्स है, ये दोनों, ये दोनों जो टॉपिक्स है ये तुम्हारे सी टी सिक्स से आए हैं। रन ऑफ, अगर किसी बच्चे को बोलते थे कि सी टी सिक्स कैसे पढ़ोगे बहुत डिफिकल्ट है, तो रन ऑफ सबसे इजी टॉपिक है, उसमें कुछ करना नहीं होता है। रूइन थ्योरी इजी है। डिफिकल्टी CM2 में कहां पर आता है, नया नया टाइप का क्वेश्चंस को टैकल करने में, ठीक है। तो उसके लिए तुम लोग को डेली इसको पढ़ना पड़ेगा। दो एग्जाम होगा तुम लोग का, पेपर ए और पेपर बी। अब जैसे एक, अगर तुम लोग CM1 दे दिया तो तुम लोग का Excel का बेसिक्स थोड़ा बहुत तुम लोग को आता होगा, अब तुम लोग को उसी स्किल्स पे बिल्ड करना है। तो अब जैसे मान लो ऑनलाइन एग्जाम है, हो सकता है तुम लोग पहले उतना स्ट्रगल कर रहा होगा ऑनलाइन में लैपटॉप में टाइप करने में, तो अब क्या होगा, जैसे एक दो एग्जाम दे दिया है तो अब वो प्रॉब्लम भी खत्म हो जाएगा कि मेरे को टाइपिंग में इशू हो रहा है। धीरे धीरे करके स्पीड तो बढ़ता ही है ना, तो तुम लोग धीरे धीरे करके शुरू दिन से क्या करना, टाइपिंग अपना प्रैक्टिस करते रहना, ठीक है। हम लोग भी शुरू दिन से तुम लोग को सारा टाइपिंग रिलेटेड जो है वो दे देंगे कंटेंट। बट इसमें अगर तुम लोग मान लो ऐसा कभी फेज आ रहा है कि तुम लोग तीन हफ्ता चार हफ्ता नहीं पढ़ रहे हैं, तो फिर तुम लोग को बाद में जाके बहुत दिक्कत होगा। पूरा इसका मैट, जैसे हम लोग बोलते हैं सी एस टू का मैट उतना जरूरी नहीं है, हम लोग सारा चीज करवा देते हैं मैट से, बट इसका पूरा मैट करना बहुत जरूरी है। तुम लोग को इसका पूरा मैट एकदम अच्छा से पढ़ना पड़ेगा। जो इंस्टीट्यूट का मटेरियल है सबको मैंने दिया है, उसका एक एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने जो कंपाइलर दिया है उसको पूरा सॉल्व करना, that is not sufficient. We are in 2022, so the compiler contains questions from I guess 2013 और मे बी 12। उसके पहले के भी कुछ क्वेश्चंस होंगे जो मैं क्लास में हैंडआउट्स के रूप में कराऊंगा, लाइक फ्रॉम 2006 टू 2011, मतलब ये जो 5-6 साल माने 10-12 टर्म है, जो जो क्वेश्चन मेरे को लगता है इंपॉर्टेंट है वो सब करवाएंगे। और CM2 में क्या है, थोड़ा बहुत तुम लोग को लर्निंग वाला चीज आ सकता है, माने कॉन्सेप्ट बेस्ड चीज बहुत ज्यादा है। जैसे एक चैप्टर का नाम है बिहेवियरल फाइनेंस, तो उसमें कोई सम नहीं बन सकता है, बट उसमें आपसे थियरी पूछेंगे, ठीक है। उसमें बहुत सारे थियरीज हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो अगर तुम लोग कोई कॉमेडी शो देखने जा रहे हो, ठीक है, तो बोलता है कि कौन जीतेगा वो कॉमेडी शो, वो जो कॉमेडी का शो है वो कौन जीतेगा, दस पार्टिसिपेंट्स है, तो ये लोग थियरी में क्या बोलते हैं, बोलते हैं जो पहला जो प्रेजेंट किया वो मेरे दिमाग में बहुत अच्छा से बैठ सकता है, ठीक है, जो सबसे पहला प्रेजेंट किया, बोलते हैं ना फर्स्ट मूवर, फर्स्ट मूवर। फिर बोलते हैं जो सबसे लास्ट में प्रेजेंट किया, हो सकता है उसका मेरे को दिमाग में रहे कि वो क्या क्या जो क्रैक किया है।
पहले वाले को बोलते हैं प्राइमेसी, लास्ट वाले को बोलते हैं रिसेंसी। अब जैसे 10 जन है उसमें से एक जन हल्का सा रिनाउड है, तुम लोग देखते हैं अब आ रहे हैं शानो शौकत के राजा, ऐसे करके बोलता है ना, तो हो सकता है वो किस तरीके से उसको इंट्रोड्यूस कर रहा है। तो उसमें क्या होता है, कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आता है। अब CM2 का जो अपर लेवल पेपर है दैट इज SP5, ठीक है, इन्वेस्टमेंट एंड फाइनेंस। तो बहुत बार ऐसा होता है कि इस पेपर से भी वो लोग क्वेश्चंस देते हैं on options and derivatives, derivatives options में इस, इससे भी वो लोग क्वेश्चन देते हैं। तो अब जैसे क्या है, <clears throat> हम लोग को अपना सबसे ज्यादा फोकस जो जिसमें रखना है, जिस टॉपिक में, वो है derivatives में। अगर तुम लोग को derivatives एकदम पूरा क्लियर हो गया तो तुम लोग का मोटा मोटी 60% हाथ सबसे ज्यादा पूछते हैं और सबसे इजी टॉपिक है चैप्टर्स 12 टू 14, चैप्टर्स 12 टू 14 जिससे हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। उसमें हम लोग फर्स्ट टाइम सीखेंगे फ्यूचर क्या होता है, शेयर प्राइस क्या होता है, फॉरवर्ड क्या होता है, options क्या होता है, ठीक है। उससे सबसे ज्यादा पूछता है CM2 में, और तुम लोग को पढ़ के भी बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि ये सब तुम लोग रियल लाइफ में अप्लाई भी कर सकते हो। स्टॉक मार्केट्स में तुम लोग ये सब चीज को अप्लाई भी कर सकते हो, ठीक है। अपना कॉपी में हेडिंग लगाओ, अपना कॉपी में हेडिंग लगाओ derivatives. इसे चला लो, रिमोट दे देना, जो दूसरा वाला जो रिमोट, दोनों रिमोट दे दो पीछे। इसे चलाओ, वहां से बटन दबाओ, दूसरा चलेगा शायद, देखो। अरे वहां से ऑन करो बटन पहले, हाँ तो चलेगा, चलाओ दोनों से चलो, ठीक है। अच्छा अब सुनो, अब पेन नीचे रख दो और सुनो, ठीक है। आज जैसे मान लो डेरिवेटिव का मतलब क्या होता है, इसको एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है। जैसे मान लो एक फार्मर है, ठीक है, फार्मर है, फार्मर का काम क्या होता है, फार्मर का काम क्या होता है, वो क्या करता है, फार्मिंग करता है और उपज उगाता है, कोई भी चीज मान लो, समझ लो राइस, ठीक है। तो अब तुमको पता है कि वेदर में बहुत ज्यादा चेंज आ रहा है, क्लाइमेट में बहुत ज्यादा चेंज आ रहा है, तो फार्मर को किस चीज से डर लगेगा? फार्मर को डर ये लगेगा कि मान लो अगर आज राइस का दाम चल रहा है 30 पर केजी, तो जब तक उसका क्रॉप बन के रेडी होगा, जब तक वो राइस बन के रेडी होगा, उसको डर इस चीज का लग रहा है कि कहीं इसका दाम गिर ना जाए, ठीक है। अगर मान लो इसका दाम गिर गया तो he will not be realising that much, उसको उतना एक्सपेक्टेड जो वैल्यू है उतना नहीं मिलेगा, ठीक है। और यहां पर है एक होलसेलर।
यहां पर है एक होलसेलर। होलसेलर का मतलब क्या है? होलसेलर का मतलब क्या है? जो उससे खरीदेगा एंड रिटेलर्स लोग को बेचेगा, फिर वहां से एंड कंज्यूमर्स खरीदेंगे। अब होलसेलर का डर क्या है कि कहीं इसका दाम बढ़ ना जाए, इसको लग रहा है कहीं दाम गिर ना जाए, इसको लग रहा है कहीं दाम बढ़ ना जाए। They both meet, they both meet, वो लोग दोनों मीट करता है कि भैया छह महीना के बाद में, छह महीना के बाद में हम आपको हजार किलो राइस देंगे, हम आपको हजार किलो राइस देंगे, चलो रेट आज ही फिक्स कर लेते हैं। छह महीने के बाद में हम आपको एक हजार किलो राइस देंगे, चलो रेट आज ही फिक्स कर लेते हैं। तो इसमें क्या हुआ, जो अंडरलाइंग है, अंडरलाइंग क्या है यहां पर, राइस, जो चीज पे हो रहा है, डेरिवेटिव कोई भी चीज पे बन सकता है। क्रिकेट मैच पे अगर के के आर इससे ऊपर बनाया तो हम तुमको इतना रुपए देंगे, इससे नीचे बनाया तो तुम हमको देना, सिंपल सा हिसाब है। टेम्परेचर पे चालीस के ऊपर कल गया तो तुम हमको दो लाख देगा, नहीं तो हम तुमको देंगे, ठीक है। टेम्परेचर पे हो सकता है, इंटरेस्ट रेट पे हो सकता है, इंटरेस्ट रेट अगर छह परसेंट के ऊपर गया तो हम तुमको देंगे, वरना तुम हमको देना, ठीक है। हर चीज में डेरिवेटिव हो सकता है। तो यहां पर अंडरलाइन क्या है, राइस, ठीक है, वो फिक्स हो गया। टाइम पीरियड देखो फिक्स हो गया कि छह महीना बाद, क्वांटिटी फिक्स हो गया, रेट वो भी फिक्स हो गया, रेट भी फिक्स हो गया। मान लो बोलता है बत्तीस रुपया पर किलो, ठीक है, बत्तीस रुपया पर किलो, इसको बोलते हैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, फॉरवर्ड, ठीक है। अब जो फार्मर है वो अपना रिस्क को हेज कर लिया, वो क्या बोला, छह महीना बाद अब मेरे को मेरा रियलाइजेशन फिक्स हो गया, बत्तीस रुपए किलो के हिसाब से हजार किलो मतलब बत्तीस हजार उसका फिक्स हो गया। अब छह महीना बाद दो सिचुएशन हो सकता है, हो सकता है बत्तीस से ऊपर हो, हो सकता है बत्तीस से नीचे हो। तो हम लोग ये थोड़ी बोलेंगे कि उसको नुकसान हो गया है, क्योंकि फार्मर का मेन काम क्या है, उसको तो फार्मिंग करना है ना, उसका ये काम थोड़ी है कि वो कमोडिटी का प्राइसेस को प्रेडिक्ट करेगा। उसका मेन काम है फार्मिंग करके पैसा कमाना। उसके लिए स्पेशलाइज्ड हाउसेज है जो लोग ये सब काम करते हैं, प्रेडिक्ट करते हैं रेट्स को, ठीक है। तो बेसिकली जहां पर रिस्क है उस रिस्क से एक अपॉर्चुनिटी निकलता है जो हम लोग derivatives का यूज करते हैं, उसको बोलते हैं फॉरवर्ड। दो जोन के बीच का जो कॉन्ट्रैक्ट होता है उसको बोलते हैं फॉरवर्ड, ठीक है। यही चीज अगर हम एक्सचेंज के साथ में करेंगे इसको बोलेंगे फ्यूचर, ठीक है। मतलब दोनों का सेम ही है। एक और एग्जांपल से समझो, एक और एग्जांपल समझना। जैसे मान लो हम, हम एक सॉफ्टवेयर कंपनी है, हम एक सॉफ्टवेयर कंपनी है, हम एक माने सब, मेरा जो सॉफ्टवेयर है वो बाहर बिकता है, मेरा जो सॉफ्टवेयर है वो बाहर बिकता है क्रेडिट में। सॉफ्टवेयर बाहर बिकेगा, तीन महीना बाद डॉलर्स में पैसा आएगा, ठीक है।
यूएस में बेचा है और डॉलर का मेरे को इनफ्लो होगा। अब बताओ तीन महीने के बाद में मेरे को डॉलर मिलेगा तो मेरे को क्या चीज का डर रहेगा? हाँ, कहीं जो एक्सचेंज रेट है, जैसे आज जो चल रहा है 76, मेरे को डॉलर मिलेगा, बट हम रहते कहां पर है? इंडिया में, तो मेरे को तो आईएनआर चाहिए ना। तो मेरे को डर किस चीज का है? मेरे को डर किस चीज का है? कहीं ये 76 गिर ना जाए, ठीक है। मान लो एक लाख डॉलर मेरे को मिलने वाला है, मेरे को एक लाख डॉलर, ऐसा होता है एक्चुअल में, मान लो एक लाख डॉलर मेरे को मिलने वाला है, हमको डर किस चीज का है? अगर आज का स्पॉट रेट देखे, एक होता है स्पॉट रेट मतलब क्या होता है आज का रेट, स्पॉट रेट मतलब क्या होता है आज का रेट, ठीक है। और ये जो ऊपर में जो बत्तीस था वो क्या था? Forward रेट, वो क्या है? छह महीना बाद का रेट है, वो छह महीना बाद का रेट है। अब forward और फ्यूचर में एक चीज जो है, अगर तुम कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर गया तो तुम बैकआउट नहीं कर सकते, समझ रहे हैं? तुमको, तुम्हारा एक ऑब्लिगेशन बन जाएगा वो, तुम ऐसे नहीं बोल सकता है। जैसे एग्जांपल के तौर पे बता रहे हैं, लाइट लेना, थर्टी टू रुपीज फिक्स हो गया तो अब मान लो उस समय थर्टी फोर चलता है, फार्मर बोलेगा क्या होलसेलर को, ए छोड़ हट, कोई कॉन्ट्रैक्ट थोड़ी था, कुछ पैसा का आदा पता हुआ, बोला नहीं, बोला, मारेंगे उठा के। तो वैसा नहीं हो सकता, ऑब्लिगेशन हो जाता है, ठीक है। सेवेंटी सिक्स आज स्पॉट चल रहा है, सेवेंटी सिक्स आज स्पॉट चल रहा है। अब जो सॉफ्टवेयर कंपनी है टीसीएस समझ लो, अब इसको किस चीज का डर लग रहा है कि कहीं ये रेट गिर ना जाए, तो वो क्या बोलेगा, वो एक बैंकिंग हाउस या फिर एक स्पेशलाइज्ड एक्सचेंज रेट हाउस के संग में कॉन्ट्रैक्ट करेगा। क्या चाहिए कॉन्ट्रैक्ट करेगा? आज से ठीक तीन महीना के बाद में हम आपको क्या देंगे? एक लाख डॉलर देंगे, डॉलर। आप हमको क्या देंगे वो बताइए। चलो रेट आज ही फिक्स कर लेते हैं। इसको बोलते हैं करेंसी पे forward या फिर फ्यूचर। अगर हम तुम्हारे साथ किए, दो पार्टी किया, ओवर द काउंटर, इसको बोलते हैं ओवर द काउंटर, तो वो forward बोला जाएगा। और यही चीज अगर हम एक्सचेंज के साथ में करेंगे तो उसको बोलेंगे फ्यूचर। अब यहां पर अंडरलाइन क्या है बताओ? अंडरलाइन क्या है? करेंसी। तो हर एक चीज पे बन सकता है ये चीज, समझा? हर एक चीज पे बन सकता है। आज एक और एग्जांपल लेते हैं। अब जैसे मान लो यहां पर रेट फिक्स हुआ अस्सी, ठीक है, तो यहां पर रेट फिक्स हुआ अस्सी। अब समझना, हम लोग को हमेशा यह भी देखना पड़ता है कि हम लोग के कॉम्पिटिटर्स क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो जो बड़ा बड़ा ऑर्गेनाइजेशन होता है वो लोग में रिस्क मैनेजर होता है। रिस्क मैनेजर का मतलब क्या है, तुम एक शादी में गया, ठीक है, तो रिस्क मैनेजर का काम क्या होता है, तुम, तुमको इतना सारा खाना दिख रहा है तो इतना सारा थोड़ी खा लेता है, तुम्हारा भी तो पेट का एक औकात है ना खाने का। अगर पेट से औकात से तुम ज्यादा खा लिया तो तुम्हारा पेट फिर दुखेगा। तो वही चीज कंपनी के पर्सपेक्टिव में समझो, आज हर एक कंपनी का एक रिस्क लेने का क्षमता होता है। अगर वो रिस्क लेने का क्षमता से ज्यादा रिस्क ले लेगा तब कंपनी सफर कर सकता है। अब समझना क्या हुआ, इसी केस में बोल रहे हैं। अब ये जो सॉफ्टवेयर कंपनी है ये एक रिस्क मैनेजर को हायर किया है कि भैया आप मेरा रिस्क को मैनेज करिए, क्योंकि हम लोग का बहुत सारा फॉरेन से पैसा आता है, ठीक है। कौन सा पोजीशन को ओपन रखना है, नेकेड रखना है। नेकेड मतलब क्या होता है कि एकदम खुला छोड़ दिया, जो स्पॉट में रेट होगा देख लेंगे, ठीक है। अब अब ध्यान सुनो, कहानी सुनो। तो अब रिस्क मैनेजर क्या कर रहा है, पहली बार वो सब थ्योरी में पढ़ के आया है कि भैया हम लोग को हमेशा हेज करना चाहिए, क्योंकि सॉफ्टवेयर कंपनी का काम क्या है, सॉफ्टवेयर कंपनी का काम क्या है, सॉफ्टवेयर बना के बेचना, एक्सचेंज रेट प्रेडिक्ट करना तो इसका काम नहीं है, हमेशा हम लोग हेज करके ही चलेंगे, ठीक है। वो रेट क्या फिक्स किया, 80 रेट फिक्स कर लिया, ठीक है। तो कंपनी को कितना रुपया मिलेगा बताना, कंपनी को कितना मिलेगा, एकदम आराम से आंसर करो, कमेंट बॉक्स में बताइए सब लोग फटाफट से। कंपनी का आईएनआर इक्विवेलेंट कितना हो गया, एक लाख इंटू अस्सी, मतलब कंपनी को 80 लाख मिलेगा तीन महीना बाद, ठीक है। अब तीन महीना बाद का बात बताते तुमको, तीन महीना बाद का बात बताते हैं। तीन महीना बाद अब हुआ क्या, रेट चला गया 84, ठीक है। अब कंपनी क्योंकि forward में एंटर कर चुका है, अब तो उसको वो चीज को ओबे करना पड़ेगा। अब कंपनी को मिला कितना, 80 लाख, लेकिन अगर नेकेड छोड़ देता तो कितना मिलता, 84 लैक्स, 84 लैक्स। उसको बुलाया गया, बोला एक्सप्लेन दिस, तो बोला सर आप समझ नहीं रहे हैं, अगर रेट कम हो जाता। बोला वो सब छोड़िए, हुआ क्या उसको बताइए। बोला तुम्हारा दो महीने का बोनस कट, छटोटा, ठीक है। अब झाड़ सुन लिया बॉस से। अब अगला बार देखो, अब कंपनी को एक बहुत बड़ा ऑर्डर मिला, पांच लाख डॉलर का ऑर्डर मिला, ठीक है। अब लास्ट टाइम तो झाड़ खाया था ना, अब की बार क्या किया होगा सोचो, खुला छोड़ दिया होगा, ठीक है। मान लो उस समय तुम्हारा रेट, स्पॉट रेट चल रहा था अस्सी, ठीक है, स्पॉट चल रहा था अस्सी, ये मिलने वाला था छह महीना बाद, ठीक है। forward का रेट मिल रहा था एट्टी फाइव में, forward का रेट मिल रहा था एट्टी फाइव में, लेकिन लिया नहीं क्योंकि लास्ट टाइम तो झाड़ सुना था, ठीक है। अब छह महीना बाद क्या हुआ होगा सोचो, हाँ अब हो गया सेवेंटी फाइव, ठीक है, अब हो गया सेवेंटी फाइव। तो अगर ले लेता तो कितना मिलता, एटी फाइव लैक्स, लेकिन अब तो खुला छोड़ दिया तो अब कितना में करना पड़ेगा, सेवेंटी फाइव लैक्स। उसको फिर से बुलाया गया, बोला एक्सप्लेन दिस, बोला सर आप तो लास्ट टाइम, बोला तुम निकलो ऐसे। तो कंपनी में हम लोग को रिस्क को पूरा अच्छे से डिफाइन करके चलना पड़ेगा कि भाई मेरे को इसको हेज करना है कि मेरे को इसको हेज नहीं करना है। तुम ऐसा नहीं सोच सकता कि हर time you will be in win win situation, but your expertise is in making software and selling them. आज जैसे मान लो हम लोग थोड़ी सोचेंगे कि नहीं IFOA का पेमेंट हम लोग कल करेंगे कि कल पाउंड का रेट कम होगा, ऐसा ऐसा कोई सोचता है क्या? तो हम लोग का वो चीज काम नहीं है, ठीक है।
ठीक है, हम लोग का वो काम नहीं है। तो forward का मतलब क्या होता है, रेट फिक्स हो गया, क्वांटिटी फिक्स हो गया, अमाउंट फिक्स हो गया, और क्या चीज पे होगा वो भी फिक्स हो गया, ठीक है। आगे का रेट forward, इसको प्राइस करना भी सिखाएंगे, forward, ठीक है। अगर बाय करने का होगा तो बोलेंगे लॉन्ग forward, और अगर सेल करने का होगा तो शॉर्ट forward, ठीक है। अच्छा, अब जैसे समझना, जो बड़ा बड़ा कंपनीज है, एक प्रैक्टिकल एग्जांपल दे रहे हैं, वो लोग किस तरीके से इसका यूज करते हैं, ठीक है, समझना इस चीज को। आज जैसे मान लो एक एसी कंपनी है, एक एसी का कंपनी है वोल्टास, वोल्टास टाटा प्रोडक्ट है, तो वोल्टास क्या मनाता होगा हमको ये बताओ। अभी जो इतना गर्मी चल रहा है तो वोल्टास खुश कि वोल्टास गम में? वोल्टास खुश, तो वो क्या मनाता होगा भगवान से? टेम्परेचर फाड़ दे। वो भगवान से डेली जब पूजा करता होगा तो क्या बोलता होगा, हे भगवान पैंतालीस, हे भगवान पैंतालीस। तो जितना गर्मी बढ़ेगा उतना उसका सेल्स बढ़ेगा। तो वोल्टास का डर क्या चीज का हमको ये बताओ, कि कहीं टेम्परेचर कम ना हो, बढ़े बस खाली। तो वोल्टास बोला कि इस गर्मी में बयालीस डिग्री टच करेगा, लेकिन रहा छत्तीस में ही, तो वोल्टास को नुकसान होगा यहां की ना? नुकसान होगा। तो वो क्या करेगा, वो टेम्परेचर पे डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट एंटर करेगा। बोलेगा हर एक डिग्री नीचा होने से, कंपनी का सब Financial मैनेजर्स लोग को लगा देगा, बोलेगा हर एक डिग्री नीचा होने से हमको एक करोड़ रुपया फिर दस करोड़ रुपया चाहिए। तो लोग होंगे जो लोग इस पे खेलने के लिए रेडी होंगे। ऑपोजिट माइंड्स होना जरूरी है, ऑपोजिट माइंड्स होना जरूरी है, ठीक है। अब जैसे मान लो एक हो गया तुम्हारा एसी का काम और हो गया तुम्हारा कंबल जो बेचता है, कंबल, कंबल वाला क्या सोच रहा होगा, सोच के बताना। एकदम गिर जाए टेम्परेचर, एकदम गिर जाए, जितना गिरेगा उतना कंबल बिकेगा। कंबल बोलने का मतलब तुम लोग चीप मतलब ब्लैंकेट्स, ओके, यानी क्या बोलते हैं उसको, एक अच्छा वाला क्वालिटी का जो होता है ना, तो बोलने का मतलब कि ऑपोजिट माइंड्स होना जरूरी है, ठीक है। अब जब तुम लोग एक, अब जैसे मान लो जितना टेम्परेचर मान लो 42 वो सोचा था लेकिन 36 में ही रहा, तो वो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करेगा कि हर एक डिग्री नीचा होने से हमको इतना रुपया चाहिए। तो बेसिकली उसको जो एसी का सेल्स में जो नुकसान होगा वो इस डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट से अपने आप को कवर कर लेगा, ठीक है। This is the use of forward and futures, ठीक है, बहुत अच्छा से काम आता है इस चीज को करना, ठीक है। तो बेसिकली forward और फ्यूचर में तीन चीज ध्यान में रखना, चार चीज, क्या चीज पे हो रहा है, ठीक है, कितना क्वांटिटी, कब होगा, ठीक है, और रेट, ये चारों चीज फिक्स हो गया है। एंड forward या फिर फ्यूचर में अगर एंटर किया then you have an obligation कि तुमको करना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि मान लो एसी का टेम्परेचर बढ़ गया तो बोला ए क्या कॉन्ट्रैक्ट थोड़ी हुआ था, इट इज एन ऑब्लिगेशन, ठीक है, ओके। अब forward और फ्यूचर में क्या फर्क है ध्यान से सुनना, सुनते जाओ।
Forward और फ्यूचर में क्या फर्क है? तो forward और फ्यूचर में, ऐ सब लोग अपना कैमरा ऑन करो, व्हाट इज दिस? कौन कौन अपना कैमरा ऑफ करके रखा है? अगला बार से घुसने नहीं दूंगा क्लास में। अब forward और फ्यूचर में क्या फर्क है, ध्यान से सुनो। नहीं बाबू खराब हो जाएगा, देखो मजाक करें, ठीक है। तो forward और फ्यूचर में क्या फर्क है? Forward दो लोगों के बीच में, फ्यूचर एक्सचेंज के साथ। फ्यूचर होगा तुम्हारा एक्सचेंज के साथ, ठीक है, फ्यूचर होगा तुम्हारा एक्सचेंज के साथ। Forward जो है, अब forward जैसे हम करेंगे तो बैंक के साथ में करेंगे, तो forward में एक टाइप का रिस्क आता है, वो रिस्क है तुम्हारा क्रेडिट रिस्क और मार्केट रिस्क का। क्यों क्यों ऐसा बोलो तो? क्योंकि आज जैसे मान लो हम किसी एक आदमी के संग में या फिर एक ऑर्गेनाइजेशन के संग में कर रहे हैं, तो हो सकता है मार्केट रिस्क क्या होता है, सिचुएशन मेरे अगेंस्ट में मूव कर रहा है। मार्केट रिस्क का मतलब क्या है कि सिचुएशन मेरे अगेंस्ट में मूव कर रहा है। एंड क्रेडिट रिस्क का मतलब क्या है कि सामने वाला मेरा पैसा मार दिया तो, ठीक है, सामने वाला मेरा पैसा मार दिया तो, तो ये दोनों रिस्क तुम्हारा forward में होता है, बट futures में नहीं होता, because there is a margin concept. अब वो समझाते हैं तुम लोग को मार्जिन क्या होता है। अगर तुम लोग कोई भी अपना डीमैट अकाउंट खुलाएगा, जैसे मान लो तुम लोग मोतीलाल ओसवाल MOFSL के संग में तुम लोगों ने अपना डीमैट अकाउंट खुला लिया, ठीक है, तो मोतीलाल ओसवाल क्या तुम लोग को आ, बिना पैसा के ट्रेडिंग करने देगा? The answer is no, the answer is no. वो लोग बोलेगा सर पहले पैसा जमा करिए, फिर आप जितना पैसा जमा करेंगे उसके हिसाब से आप शेयर बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो मार्जिन का मतलब क्या होता है, जब आप ट्रेड डालने जाते हो तो स्टार्टिंग में आपको एक मार्जिन देना पड़ता है। इंडिया में लॉट futures मतलब क्या होता है, लॉट सिस्टम में होता है। Forward में क्या होता है, हम बोलेंगे मेरे को दो तीन चार पांच कितना भी चलेगा, वो मेरा और उसका आपस का बात है, ठीक है ना। लेकिन फ्यूचर में क्या होता है, लॉट सिस्टम होता है। आज जैसे इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए एक इंडेक्स बनाया जिसका नाम है Nifty. Nifty is a collection of top fifty stocks of India, ठीक है। तो निफ्टी का जो लॉट होता है वो पचास का लॉट होता है। इंडिया के जो टॉप ट्वेल्व बैंक्स है उनको मिला के एक इंडेक्स बनाया जिसका नाम है बैंक निफ्टी, उसमें पच्चीस का लॉट होता है। तो आपका अगर औकात नहीं है तो आप ट्रेड मत करिए, ठीक है। तो आप ये नहीं बोल सकते हो कि मेरे को छह में करना है, सात में करना है, पच्चीस का लॉट है मतलब पच्चीस का लॉट। और ये लॉट कैसे समझ में आता है वो भी हम तुम लोग को बता देते हैं, कोई अगर पूछ ले तुम लोग से इंटरव्यू में तो। ये एवरेज में आठ से दस लाख का रेंज में आता है, आठ से दस लाख का रेंज में आता है कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू। जी समझना, आज अगर मान लो, एक बार कैलकुलेटर निकालो सब लोग फोन में या फिर कैसे भी निकालो, हम तो चीज समझा रहे हैं। अगर मान लो कोई भी आइटम है, ठीक है, उसका दाम अगर चार सौ है, समझ समझ लो चीज को, अगर उसका दाम चार सौ है तो लॉट साइज पता है कैसे आएगा, आठ लाख को चार सौ से डिवाइड करो, बताओ कितना आ रहा है, करके बता।
देखा, इसलिए बोले ये सब में गलती मत करना। 8 लाख को 400 से डिवाइड करने से कितना आ रहा है, तो वो मेरा लॉट साइज हो जाएगा। अब बात समझे, अगर मान लो कोई आइटम है जिसका दाम है 40,000, तो इस केस में लॉट साइज क्या होगा बताना, पीस। तो इस तरीके से लॉट डिफाइन होता है, समझा बात को, इस तरीके से लॉट डिफाइन होता है। तो कॉन्ट्रैक्ट का जो वैल्यू है वो 8 से 10 लाख का ही रहेगा इंडिया में। अब कितने का लॉट है वो डिपेंड करता है कि वो अंडरलाइन का प्राइस कितना है। आज जैसे रिलायंस का शेयर 3000 के आसपास चल रहा है, तो तुम लोग डिवाइड करो 10 लाख को 3000 से, मोटा मोटी वही तुम्हारा उसका लॉट का साइज आएगा। तो futures में क्या होता है, गिर जाओगे राधिका, हाथ टूट जाएगा तुम्हारा। futures में क्या होता है, एक माने फ्यूचर मतलब क्या कि लॉट साइज इज स्टैंडर्डाइज्ड, तुम उसको अपने हिसाब से कस्टमाइज नहीं कर सकते जो कि तुम forward में कर सकते हैं। क्योंकि forward तो दो लोगों के बीच में हो रहा है, हम बोलेंगे 1000 किलो, 2000 किलो, 3000 किलो। forward मतलब कस्टमाइजेशन, फ्यूचर मतलब स्टैंडर्डाइजेशन। अब मार्जिन मतलब क्या होता है, पहले क्या होता था, बहुत सारे डिफॉल्ट्स होते थे, तो उसको रोकने के लिए क्या बोला, जैसे देखो हम यहाँ पर बीच में क्या है, क्लियरिंग हाउस है, क्लियरिंग हाउस एक्सचेंज, ठीक है। So this exchange acts as the buyer to every seller, it acts as the buyer to every seller and it acts as a seller to every buyer. Contract मेरे और तुम्हारे बीच में ही होगा, लेकिन हम लोग दोनों के बीच में कौन है, एक्सचेंज। सारा ट्रेड्स को एक्सचेंज के थ्रू रूट करना है, ठीक है। और अगर मेरे को कोई चीज को सेल करना है या फिर कोई चीज को बाय करना है, तो ये लोग क्या करता है, पहले ही ट्रेड डालने से पहले ही मार्जिन ले लेता है। एक, एक वैल्यू प्लस का कॉन्सेप्ट होता है। आज जैसे मान लो फ्यूचर forward में ज्यादा होता है, सब futures में ज्यादा होता है। आज जैसे मान लो मेरे को 10 लाख का ट्रेड डालना है, चीज को समझना, अगर मान लो मेरे को 10 लाख का ट्रेड डालना है, तो वो जो आपका स्टॉक ब्रोकर है वो क्या बोलेगा, पहले आप 20% मार्जिन जमा कीजिए, ठीक है। तो 20% मतलब कितना हो गया, 2 लाख रुपया। वो बोलेगा आप 2 लाख रुपया पहले मार्जिन जमा कीजिए, इसको बोलते हैं इनिशियल मार्जिन, इसको बोलते हैं इनिशियल मार्जिन, ठीक है। अब मान लो हम इससे क्या किया, एक फ्यूचर को बाय कर लिया, एक फ्यूचर को बाय कर लिया। अब जैसे जैसे तुम्हारा स्पॉट का दाम चेंज होगा, स्पॉट मतलब क्या होता है समझता है, जैसे मान लो रिलायंस का futures, रिलायंस का फ्यूचर का मतलब क्या है, आज रिलायंस का एक स्पॉट प्राइस चल रहा होगा और फ्यूचर क्या होता है, 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना का होता है, ठीक है। आज जैसे मान लो बैंक निफ्टी तुम्हारा चल रहा है 36,500 रुपया, तो समझो बैंक निफ्टी तुम्हारा चल रहा है 36,500 rupees, that is a spot price, okay. उसका 1 महीना बाद का दाम क्या होगा, 2 महीना बाद का दाम क्या होगा, 3 महीना बाद का दाम क्या होगा, तो वो तीनों दाम तो डिपेंड करेगा ना कि स्पॉट क्या चल रहा है। बात को समझो, अगर स्पॉट नीचे गिरता है तो फ्यूचर का दाम भी नीचे आता है, अगर स्पॉट का दाम ऊपर जाएगा तो फ्यूचर का दाम भी ऊपर जाएगा। तो अंडरलाइन का दाम क्या चल रहा है उस पर डिपेंड करता है कि फ्यूचर का दाम कितना है।
ठीक है। अब जैसे मान लो तुम, तुम इनिशियल मार्जिन 2 लाख रुपए रख दिया, अब तुम ट्रेड डाल रहे हैं, प्लस माइनस तुम अपना ट्रेडिंग कर रहे हैं, ठीक है। वो लोग क्या बोलता है, बोला है सर अगर आपका मार्जिन 1 लाख रुपए के नीचे चला गया, ठीक है, तो आपको एक मार्जिन कॉल जाएगा। तो 1 लाख रुपए तुम्हारा हो गया मेंटेनेंस मार्जिन, 1 लाख रुपए तुम्हारा हो गया मेंटेनेंस मार्जिन कि इसके नीचे आपका बैलेंस को नहीं जाना है। और अगर 1 लाख के नीचे चला गया तो फिर आपको क्या जाएगा, मार्जिन कॉल। अब जैसे मान लो तुम्हारा मार्जिन कॉल के पहले था 1,10,000 रुपया, तुम एक ट्रेड डाला, तुमको उसमें नुकसान हो गया 22,000 का, तो बताओ तुम्हारा मार्जिन कितना दिखाएगा अकाउंट में, फटाफट से बताओ। 88,000 दिखाएगा, 88,000 दिखाएगा। अभी तो 1 लाख के नीचे चला गया, अब तुमको मार्जिन कॉल जाएगा, बोलेगा सर आप अगर 1 घंटा के अंदर में पैसा जमा नहीं किए तो आपका ट्रेड को यहीं काट देंगे, ठीक है। इसको बोलते हैं आरएमएस सेलिंग, आपका ट्रेड को यहीं काट देंगे, ठीक है। माने मार्केट बंद होता है तीन पंद्रह, अ, साढ़े तीन बजे, तो बोलेगा आपका ट्रेड को यहीं काट देंगे, ठीक है। तो ये जो मार्जिन कॉल होता है, अब ये कितना का जाएगा पता है, 2 लाख माइनस 88,000, माने जितना का मार्जिन कॉल जाएगा, मतलब क्या है कि आपको अपना मार्जिन को पूरा इनिशियल मार्जिन पे जाके रिप्लेस करना पड़ेगा, ठीक है। तो कितने का मार्जिन कॉल जाएगा बताना, 1,12,000 का आपको मार्जिन कॉल जाएगा। तो तीन टाइप का मार्जिन होता है, एक होता है इनिशियल मार्जिन, एक होता है मेंटेनेंस मार्जिन। इनिशियल मार्जिन मतलब ट्रेड डालने के पहले आपको बोलेगा आपको इतना रुपया जमा करना है। मेंटेनेंस मतलब इसके नीचे चला गया तो आपको मार्जिन कॉल जाएगा। और ये जो इसको बोलते हैं हम लोग 1,12,000 को हम लोग बोलते हैं वेरिएशन मार्जिन। क्यों? क्योंकि ये तो वेरी कर सकता है ना। अगर ट्रेड डाला और अगर 12,000 का नुकसान हुआ होता तो वेरिएशन मार्जिन कितना का होता, 1,02,000 का। समझ में आ रहा है? क्योंकि ये तो वेरी कर सकता है ना, बट इनिशियल मार्जिन और वे-, अ, मेंटेनेंस मार्जिन ये वेरी नहीं करेगा, ठीक है। लोग अब जैसे ये तो हम दोनों को पढ़ा दिया, कहानी है सब, सब ये सब खाली समझने का चीज है, एक्चुअल में ये सब थोड़ी ना होता है। लोगों के पास में पैसा नहीं होता है, समझ गया? लोगों के पास में पैसा नहीं होता है। पैसा नहीं होता है किस चीज का? आज जैसे मान ले कोटक महिंद्रा बैंक है, उसका दाम चल रहा है तुम्हारा 2000 के आसपास, 1700-1800 के आसपास चल रहा है। तो अगर मान ले मेरे पास में है 2 लाख रुपया, तो डिवाइड करना है एक बार, 2 लाख को 2000 से डिवाइड करो तो कितना आएगा, 100। अगर मान ले हम पूरा स्पॉट में देके खेलेंगे ना, इक्विटी में अगर हम बाय सेल करेंगे तो हम 100 बाय या फिर 100 सेल कर सकते हैं, इतना ही मेरा औकात है। लेकिन फ्यूचर से क्या होता है, मेरे को एक्सपोजर मिलता है। 10 लाख रुपए तक का ट्रेड, एक फ्यूचर, एक फ्यूचर का वैल्यू होता है 10 लाख रुपए, भाई इतना ही समझ के चलो। एक फ्यूचर का जो वैल्यू होता है 10 लाख रुपया, तो 10 लाख रुपए का ट्रेड के लिए हमको बोलेगा सर सिर्फ आप 2 लाख रुपए जमा करिए और आप 10 लाख तक का ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो फ्यू-, तो कोटक महिंद्रा बैंक का एक फ्यूचर, एक फ्यूचर का लॉट साइज है 400, एक फ्यूचर का लॉट साइज है 400, तो देखो 4 गुना लेवरेज मिला।
चार गुना लेवरेज मिला, नफा नुकसान भी ज्यादा होगा। आपको समझा? अगर सौ, अगर सौ क्वांटिटी में कोटक महिंद्रा बैंक पचास रुपया ऊपर गया तो मेरे को कितना का फायदा होगा? पांच हजार। लेकिन अगर फ्यूचर बाय करेंगे तो कितना का फायदा हो जाएगा? बीस हजार। लोगों के पास में पैसा नहीं होता है तो वो लोग क्या करते हैं, futures में खेलते हैं। futures में खेलने से क्या होता है, मार्जिन कम लगता है। आपको दस लाख थोड़ी जमा करने बोल रहा है, लेकिन अगर आप इक्विटी में जाएंगे तो आपको पूरा पैसा जमा करने बोलेगा। आपको लेवरेज मिलता है futures में जाने से। हेजिंग वगैरह तो है ही, वो सब तो कहानी है, लेकिन एक्चुअल में लोग उसको फाटका के लिए यूज करते हैं, ठीक है। लेवरेज मिलता है। अब इसमें क्या होगा, अब मान ले quote futures are mark to market. Mark to market का मतलब क्या होता है, देखो ध्यान से समझना, हम तुम लोग को एक तो इसका पूरा दिखाते हैं अभी, एक सेकंड में को देना। ये वाला सबको दिख रहा है तो? हाँ, ये वाला सबको दिख रहा है? देखो, ठीक है। अब जैसे यहां पर हम गए, ठीक है, जैसे यहां पर हम गए, यहां पर हमारे कोटक महिंद्रा बैंक, ये तुम्हारा आ गया। इसका दाम कितना चल रहा है, अठारह सौ के आसपास चल रहा है। तो बेसिकली अभी चीज समझना, ये इसका शेयर प्राइस है। अब एक और चीज हम तुम लोग को बताते हैं, शेयर प्राइस तो हर एक सेकंड में चेंज होता है। forward जो होता है ना, forward हम लोग फिक्स कर लेते हैं। भाई हम और तुम कॉन्ट्रैक्ट करेंगे कि डॉलर का रेट चलो अस्सी रुपया होगा, तो बेसिकली वो अस्सी ही रहेगा। forward में मार्क टू मार्केट नहीं होता है, लेकिन futures में मार्क टू मार्केट होता है, मतलब वो एक्सचेंज लिस्टेड है। तो जैसे जैसे तुम्हारा कोटक महिंद्रा बैंक का दाम ऊपर नीचे करेगा, वैसे वैसे तुम्हारा futures का भी दाम ऊपर नीचे करेगा। क्यों? क्योंकि उसका अंडरलाइन क्या है, कोटक महिंद्रा बैंक ना। अरे forward का मतलब क्या है, ये आज का प्राइस है, हम तुम लोगों को तो सिंपल सा फॉर्मूला दिखाएगा जब तुम लोगों को प्राइस कराना सिखाएगा। ये आज का दाम है, इसका एक महीना आगे का दाम क्या होगा, उसमें ब्याज जोड़ता है और कुछ नहीं करता है। इसका एक महीना आगे का दाम क्या होगा, इसका दो महीना आगे का दाम क्या होगा, इसका तीन महीना आगे का दाम क्या होगा, देखो हम तुमको दिखा, एफ एन ओ, ठीक है, तो एफएनओ में स्टॉक्स में गए, देखो ये देखो यहाँ पर देखो, ये देखो, इधर देखो क्या क्या दिखा रहा है, तीन तो दिखा रहा है, तीन तो क्यों दिखा रहा है, एक क्या दिखा रहा है 26 मई थर्सडे को एक्सपायरी होता है, थर्सडे को एक्सपायरी होता है, तो इस महीना का लास्ट थर्सडे है 26 तारीख, ठीक है। स्टॉक, स्टॉक एफएनओ में, एफएनओ मतलब फ्यूचर एंड Option, स्टॉक वाला में 26 मई को तुम्हारा ये एक महीने वाला हुआ। अब देखो दो महीना वाला कौन सा है, 30 जून, फिर है तुम्हारा 28 जुलाई। अब जैसे ही तुम्हारा 26 में खत्म होगा ना, अब जब फ्राइडे आएगा 27 तारीख आएगा, तो तुमको यहां पर किसका दिखाने लगेगा, एक जो जून का हो गया, जुलाई का हो गया, और एक अगस्त का दिखाने लगेगा। तो तीन महीना का दिखाता है, ठीक है। अब देखो यहां पर जैसे कोटक महिंद्रा बैंक का मैं ये सेलेक्ट करता हूं, ठीक है, स्पॉट देख लेते ना कितना, 1770, हाँ तो उसमें 10-12 रुपया जोड़ो, मोटा मोटी उतना रहेगा। देखो ये देखो वहां पर कितना था, ये देखो ये 1776 चल रहा है, समझा। तो क्या जोड़ा इसमें, हल्का फुल्का ब्याज जोड़ा और कुछ नहीं जोड़ा है। ये फ्यूचर का दाम हो गया। तो मतलब ये लोग का बोलने का मतलब क्या है कि आज का स्पॉट को देखते हुए एक महीने बाद का ये दाम हो सकता है कोटक महिंद्रा बैंक का। तो अब तुम क्या कर सकता है, अब तुम इस रेट में 1776 में ये देख लिया, तो अब एक बार स्पॉट भी हम देख लेते हैं एक बार, अब एक बार स्पॉट सेवन लिख लो एक बार 1776, ठीक है, अभी तुम लोग को पूरा चीज समझ में आ जाएगा। फिर से मैं स्पॉट चेक कर लेता हूं, 1774, ठीक है, ओके। अब देखो ध्यान से, एक था तुम्हारा स्पॉट जो चल रहा है 1774, और एक था 1 मंथ एफ, एफ 1 मंथ एफ का मतलब 1 मंथ futures, ये चल रहा है 1776, ठीक है। अब जैसे जैसे ये स्पॉट भागेगा ऊपर नीचे, वैसे वैसे ये भी ऊपर नीचे करेगा, मोटा मोटी सेम सेम चीज सेम करता है, ठीक है। अब जैसे क्या होता है इसमें, जैसे मान लो हम यहां पर एक एफ प्लस किया है, ठीक है, हम यहां पर एक एफ प्लस किया है, ठीक है, तो हम क्या बोला 1776 में हम एक एफ प्लस किया है। अब कोटक महिंद्रा बैंक में बहुत अच्छा न्यूज आ जाता है कि भाई ये बैंक का एनपीए बहुत कम हो गया है, मैनेजमेंट होल्डिंग बहुत स्ट्रांग हो रहा है, ऐसा ऐसा करके न्यूज आ जाता है, ठीक है। अब ये भाग गया 1800 हो गया, ठीक है, तो ये भी मोटा मोटी उतना से बढ़ेगा, ये कितना से बढ़ा 26 से, तो ये भी 26 से बढ़ेगा। तो मान लेते हैं कि जब एंड आया कॉन्ट्रैक्ट का, जब एक्सपायरी आया तो उस समय तुम्हारा ये 1800 हो गया, फॉर एग्जांपल मान लो, ठीक है, और लॉट साइज है 400 का, तो अब तुमको कितने का फायदा होगा पता है? 400 इंटू 1776 में तुम एफ प्लस किया था, मतलब बाई का कॉन्ट्रैक्ट किया था, अब उसी चीज का दाम कितना हो गया है 1800, तो कितना हो गया बताओ? 2024, समझा? ये तुमको futures का पूरा ऐसा होता है। मार्क टू मार्केट का मतलब क्या होता है, जैसे जैसे तुम्हारा स्पॉट का दाम ऊपर नीचे करेगा वैसे वैसे तुम्हारा futures का भी दाम ऊपर नीचे करेगा, उसका अंडरलाइन का दाम चेंज होना चाहिए तो वो भी चेंज होगा, ठीक है। फर्क क्या पड़ा मतलब? तो मार्जिन का फर्क पड़ता है ना, सब तो मार्जिन का पैसा का ही तो खेला है। तुम लोग को ऐसा लग रहा है सबसे बड़ा चीज तो पैसा ही है, हम क्यों पढ़ा रहे हैं आज, तुम पढ़ क्यों रही हो? तो फिर हाँ बोलो, वही तो बात है ना, स्पॉट में क्या होता है तुमको पूरा रुपया देना पड़ेगा। तुम लोगों की चीज समझो, अब तुम लोगों को प्रैक्टिकली समझा रहे हैं, ये सब थ्योरी पढ़ के कुछ नहीं होगा। स्पॉट में अगर तुमको 10 लाख रुपए का इक्विटी खरीदना है तो तुमको 10 लाख पूरा जमा करना पड़ेगा, नहीं तो तुम्हारा सौदा काट दिया जाएगा। futures में क्या होता है, 10 लाख का ट्रेड तुम 2 लाख रुपए में कर सकता है, तो तुमको लेवरेज मिल गया ना, ठीक है। Futures are mark to market. Futures में क्रेडिट रिस्क नहीं होता है क्योंकि सारा चीज एक्सचेंज हैंडल करता है। अब तुम अगर ट्रेडिंग कर रहे हो तुमको सबसे पहले मार्जिन रखना पड़ेगा, मार्जिन नहीं रखोगे तो तुमको ट्रेड डालने नहीं देगा, तो क्रेडिट रिस्क पूरा नहीं हो गया ना। एक्सचेंज है बीच में, ठीक है, तो एक्सचेंज सारा चीज को रेगुलेट करता है। It acts as the buyer to every seller and seller, margin acts as a cushion against losses. तो forward और फ्यूचर के बीच में क्या क्या फर्क हुआ? एक हो गया तुम्हारा ओटीसी ओवर द काउंटर, एक हो गया तुम्हारा एक्सचेंज ट्रेडेड, ठीक है। forward में क्या होता है, दो, दो पार्टी के बीच में होता है, रेट फिक्स हो जाता है। लेकिन फ्यूचर में क्या होता है, फ्यूचर में क्या होता है बताना, मार्क टू मार्केट होता है, ठीक है। forward में कोई मार्जिन का कॉन्सेप्ट नहीं है, फ्यूचर में मार्जिन का कॉन्सेप्ट है। ये कस्टमाइज हो सकता है, अपने हिसाब से हो सकता है, लेकिन ये स्टैंडर्डाइज रहता है, ठीक है। दोनों के बीच में ये फर्क है, forward और फ्यूचर के बीच में, ठीक है। अब बात को समझना, तुम अगर ट्रेड डाल रहे हो कोई भी चीज का तो ऑपोजिट माइंड्स होना जरूरी है, ठीक है। अब जैसे क्या हो गया, forward और फ्यूचर में तो एक टाइप का ऑब्लिगेशन हो गया कि भैया तुमको ये चीज तो करना ही पड़ेगा, ठीक है, तुमको ये चीज तो करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब इसीलिए ये लोग एक चीज निकाला जिसका नाम है option.
नाम ही देखो कैसा दिया, Option, ठीक है। Option का मतलब क्या होता है? It is a right but not an obligation. It is a right but not an obligation. समझो चीज को। फ्यूचर में कुछ डिफेक्ट था, उस डिफेक्ट को ये लोग इंप्रूव करके Option निकाला, ठीक है। और यही दोनों चीज हम लोग को पढ़ना है। ये दोनों चीज अगर तुम इसका कोर समझ गया ना भाई, तो 30 नंबर तुम लोग का पॉकेट में, 30 नंबर आता है, 12 टू 14 से 30 मार्क्स। सबसे जाड़ा बुकलेट, जाड़ा मतलब समझते हो तो मोटा, सबसे मोटा बुकलेट इसी का है। और इसे हर टर्म में क्वेश्चन देना कंपलसरी, इसके बिना CM2 का पेपर बन नहीं सकता फ्यूचर Option के बिना, ठीक है। और अगर ये तुम लोग जितना अच्छा से पढ़ लिया, तुम लोग का एक और एसपी लेवल पेपर भी क्लियर हो जाएगा, मतलब इतना इसमें नॉलेज है जो तुम लोग को वहां पर आगे जाके काम मिलेगा, ठीक है। तो Option में क्या होता है, ध्यान से समझना। Option में it gives you a right but not an obligation, ठीक है, हक है, ठीक है। अब तुमको हक क्या फ्री में मिलेगा? ठीक है, हक तो तुमको फ्री में मिलेगा नहीं, ठीक है। अब Option में क्या होता है समझना। जैसे मान लो हम यहां पर एग्जांपल लेंगे बैंक निफ्टी का, बैंक निफ्टी का हम एग्जांपल लेंगे। जैसे फिर से वही देखो, सारा सारा खेला पैसा का ही है। हमको लग रहा है कि बैंक निफ्टी ऊपर जाने वाला है, ठीक है। Option में दो होता है, एक होता है call, एक होता है पुट, ठीक है। पहले तुम लोग को थ्योरी में समझाते हैं। call मतलब होता है right to buy, right to buy, and put मतलब होता है राइट टू सेल, ठीक है। राइट टू बाय का मतलब क्या होता है? अगर मेरा मन करेगा तो मैं बाय करूंगा, वरना मैं बाय नहीं करूंगा। बात को सुनना, फिर से मैं बोल रहा हूं, ध्यान सुनो। अगर मेरा मन करेगा तो मैं बाय करूंगा, वरना मैं बाय नहीं करूंगा, ठीक है, राइट टू बाय। पुट में क्या होता है? अगर मेरा मन करेगा तो हम तुमको ये सामान बेचेंगे इतना दाम में, इतना महीना के बाद में, वरना फिर हम नहीं बेचेंगे, ठीक है। तो बेसिकली एक टाइप का हक हो गया ये चीज, ये मेरा हक है। हक का मतलब क्या होता है? मन करेगा तो एक्सरसाइज करेंगे, वरना उसको एक्सरसाइज नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये जो हक है ये फ्री में नहीं मिलता है, ठीक है। आज जैसे मान लो हम क्या बोल रहे हैं, एक महीना बाद में, एक महीना बाद में अगर मेरा मन करेगा, अगर मेरा मन करेगा तो हम तुमसे ये सामान 36,000 में खरीदेंगे। अगर मेरा मन करेगा तो हम तुमसे एक महीना बाद ये सामान 36,000 में खरीदेंगे, वरना हम नहीं खरीदेंगे, ठीक है। तो एक बात बताना, एक महीना बाद हम तुमको बोला कि अगर मेरा मन करेगा तो हम तुमसे ये सामान 36,000 में खरीदेंगे, वरना नहीं खरीदेंगे। तो हम तुमसे ये सामान कब खरीदेंगे, कौन सा सिचुएशन में खरीदेंगे?
हाँ, बात को तुम लोग समझा? ये हम लोग का होता है के। के का मतलब क्या होता है? एक्सरसाइज प्राइस। बहुत अच्छा चीज है, समझो। एक्सरसाइज प्राइस का मतलब क्या होता है? इस प्राइस पे हम लोग का कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूट होगा, ठीक है, स्ट्राइक प्राइस। अब मेरे को एक चीज बताना, हम ऐसा कब करेंगे बताओ? जब मार्केट में, जब मार्केट में वो चीज 37,000 का मिल रहा होगा, 36,500 का मिल रहा होगा, और मेरे पास में हक क्या है कि हम वही सामान तुमसे 36,000 में खरीद सकते हैं। लेकिन अगर मान लो मार्केट में ही 35,000 में मिल रहा है, तो क्या हम तुमसे 36,000 में खरीदेंगे? नहीं खरीदेंगे ना। तो अगर हम तुमसे वो चीज तभी खरीदेंगे जब स्पॉट का दाम ऊपर तरफ होगा, ठीक है। और अगर मान लो मार्केट में ये चीज 35,000 में मिल रहा होगा तो मार्केट से ही ले लेंगे ना, तो उस चीज में हम अपना हक को एक्सरसाइज नहीं करेंगे। तो मेरे को फायदा हुआ। क्यों फायदा हुआ? क्योंकि मेरा मन करेगा तो हम एक्सरसाइज कर रहे हैं, वरना हम नहीं कर रहे हैं। अब इसको और समझना, ठीक है, अब इसको और समझना। अब जैसे मान लो ये तुम्हारा हो गया स्ट्राइक प्राइस। अब ये हक मेरे को फ्री में तो मिलेगा नहीं, ये हक मेरे को फ्री में तो मिलेगा नहीं, इसके लिए हमको उसको एक प्रीमियम देना पड़ेगा, प्रीमियम देना पड़ेगा, ठीक है। प्रीमियम मान लो, मान लो तुम्हारा स्पॉट चल रहा है, एक होता है ना स्पॉट प्राइस भी तो होता है, आज का दाम बैंक निफ्टी का आज का स्पॉट प्राइस चल रहा है 35,500, ठीक है। आज का बैंक निफ्टी का स्पॉट प्राइस चल रहा है 35,500, ठीक है। तो हम Call Option खरीद रहे हैं, सामने वाला बेवकूफ थोड़ी है, सामने वाला हमको क्या बोलेगा, बोला हक फ्री में नहीं मिलता है, इस हक का आपको दाम देना पड़ेगा, इस हक का दाम है 200 रुपया। इसको बोलते हैं प्रीमियम, इसको बोलते हैं प्रीमियम। हम एक Call Option बाय कर रहा है तो मेरे को 200 रुपया प्रीमियम पे करना पड़ रहा है। क्या पे करना पड़ रहा है? फटाफट से मुंह से बोलो, सब लोग सो रहे हैं। हमको एक प्रीमियम पे करना है 200 रुपए का, ठीक है। हम दे रहे हैं, हम ये प्रीमियम दे रहे हैं ना, तो सामने वालों को क्या हो रहा है, ये प्रीमियम मिल रहा है। I am the option buyer, he is the option, the option buyer gets the option buyer pays the premium to the option writer और सेलर। एक बात सोचो, ठीक है, अब इसमें तुम लोग को कैलकुलेशन समझाते हैं, ठीक है, ध्यान से देख लो तुम लोग एक बार फिर से देख लो सारा चीज, फिर तुम लोग कैलकुलेशन समझाएंगे। स्पॉट चल रहा है 35,500, हम क्या बोले, अगर मेरा मन करेगा तो हम तुमसे ये सामान 36,000 में खरीदेंगे, वरना हम नहीं खरीदेंगे। और इस चीज का हम तुमको प्रीमियम पे कर रहे हैं 200 रुपया, ठीक है। अच्छा चलो अब एक सिचुएशन देखते हैं। अब मान लो एक महीना बाद स्पॉट प्राइस हो जाता है 37,000, ठीक है। तो मार्केट में कितना चल रहा है सोचो आराम से, पहले धीरे धीरे सोचो, मार्केट में कितना में चल रहा है 37। हम तुमको क्या बोले थे, तुमसे कितना में बाय करेंगे 36। तो मार्केट से सस्ता मिल रहा है तो हम क्या करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट करेंगे। तुमसे 36 में लेके क्या करेंगे, अरे भाई तुमसे 36 में लेके खाएंगे थोड़ी, मार्केट में बेचेंगे ना। तो तुमसे 36 में ले लिए, मार्केट में बेच दिए, कितना का profit? That is not the profit, that is the pay off. हजार का पे ऑफ। और ये पे ऑफ कमाने के लिए कितना रुपया प्रीमियम दिए थे, तो मेरे को प्रॉफिट कितने का हुआ, 800। मजा आ रहा है, बहुत मजा लग रहा है। तो इसीलिए बोलते हैं Option, Option चीज ही ऐसा है। Option में अब एक और सिचुएशन समझना, अगर मान लो ये 38,000 हो जाता है, अब फिर से मैं कैलकुलेट करो तुम लोग को और अच्छा लगेगा। अब बताना, अब मार्केट में कितना में चल रहा है, 38 में। हम तुमसे लेकिन कितना में खरीदेंगे, कितने का पे ऑफ, 2000 का पे ऑफ। ये पे ऑफ कमाने के लिए कितना रुपया प्रीमियम दिए, मेरा प्रॉफिट कितना हुआ, Option राइटर का नुकसान कितना हुआ, 1800 ना भाई। तुम मेरे को 25,000 दिया तो मेरा इनफ्लो कितने का हुआ, बोल ना, तेरा आउटफ्लो कितने का हुआ, थोड़ी तेरा आउटफ्लो 12,000 का हुआ। तो मेरा जितना प्रॉफिट उतना तेरा नुकसान। जितना सी प्लस को फायदा होगा उतना ही सी माइनस को, सीधा सा हिसाब है ना। जितना सी प्लस को फायदा होगा या फिर जितना सी माइनस को फायदा होगा, सर सी माइनस को भी फायदा, यस, देखो कैसे समझाएंगे अभी, ठीक है। अब एक सिचुएशन लो, ठीक है, अगर मान लो 35,500 होता है, ठीक है। अब बोलो जो चीज मार्केट में 35,500 में मिल रहा है वो चीज तुमसे कितना में लेने का वादा किए थे, वादा नहीं बेसिकली हक खरीदे थे, हक, वादा किसमें हो जाएगा, फ्यूचर फॉर्म में, ठीक है। तो 35,500 चल रहा है मार्केट में, ठीक है, तो हम तुमसे खरीदेंगे क्या, नहीं, ठीक है। तो एक चीज सोचो, एक चीज आराम से सोचो, दिमाग में डालो इस चीज को कि मेरा मैक्सिमम नुकसान कितना हुआ, 200।
मेरा मैक्सिमम नुकसान कितना हुआ? 200। ठीक है, अब एक और सिचुएशन ले लो, मान लो मार्केट क्रैश हो गया, रशिया यूक्रेन पे बम फोड़ दिया, 33,000 अप्रोक्सीमेटली 32,000 टच किया था उस समय, ठीक है, 33,000, ठीक है, तो 33,000 हो गया। अब सोचो जो चीज मार्केट में 33,000 में मिल रहा है, हम तुमसे 36,000 में बोले थे मेरा मन होगा तो खरीदेंगे वरना नहीं खरीदेंगे, तो बताओ तुमसे खरीदेंगे क्या? किससे खरीदेंगे? मार्केट से। मेरा मैक्सिमम नुकसान कितना हुआ? 200। एक चीज बोल सकते हैं, option buyer, option buyer loss is limited to the premium that is paying. Option buyer the loss is limited to the premium is paying. ठीक है, अब एक चीज सोच के देखना, option buyer profit can be anything. ठीक है, होने को तो 200 रुपए, पाने को पूरा आसमान। 40,000 मान लो, 40,000। अब सोच के देखो, 36,000 में तुमसे खरीद के मार्केट में चार हजार, चा-, चालीस हजार में बेचेंगे, 4,200 का प्रीमियम दिए, 3,800, 25 का लॉट होता है बैंक निफ्टी में, करो 3,800 इंटू 25, ठीक है, वो भी एक महीना में। हाँ, सोचो इन्वेस्टमेंट कितने का, इन्वेस्टमेंट कितने का, 200 इंटू 25, 5,000 रुपया। कितना मजा आ रहा है ना। ठीक है, 99% of the time option buyers are the losers and 99% of the time option sellers are the winners. जो बेच रहा है ना वो बेवकूफ नहीं बनता, हमेशा दिमाग में रखना। तुम लोग आगे जाके कोई भी चीज में काम करोगे, बेचने वाला हमेशा कमाता है। इंश्योरेंस बायर्स तो बहुत है, वी आर इंश्योरेंस बायर्स ना, सेलर्स कितने कम है, sellers are the winners. L I C, I Pru, Tata, they all are the winners. ठीक है, आप चीज समझना। अब इसको हम लोग कंपेयर करेंगे forward से। हम तुम लोग को ये समझाना चाहता है पहले कि Option में क्या फायदा है जो forward या फिर Future में नहीं है। अगर मान लो Future में मुंह बोली कर लेंगे, इसके लिए पेन का दरकार नहीं है। 36,000 में अगर forward कॉन्ट्रैक्ट किए होते, ठीक है, एफ प्लस किए होते, futures बाई किए होते, ठीक है, और हो जाता 33,000, तो उस समय क्या 200 का नुकसान होता? नहीं, 3,000 का नुकसान हो जाता। सीधा सा हिसाब है। तुम कोई सामान बाय कर रहा है 36 में, अगर 39 हो गया तो 3,000 का फायदा, 33 हो गया तो 3,000 का नुकसान। यही चीज तुम्हारा फायदा किसमें है? Option में, ठीक है, Option में फायदा है, ठीक है। अब option is a volatility game. Volatility game मतलब व्हेन, आज जैसे मान लो call है, call मतलब क्या, राइट टू बाय। तो राइट टू बाय, अब तुम लोग को ये चीज समझ में आ गया होगा कि भैया जब भी हम call option बाय करने के लिए बोलेंगे, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है कि मेरे को ऐसा लग रहा है कि मार्केट बहुत ऊपर जाने वाला है। सीधा सा हिसाब है। अभी तो तुम लोग का कैलकुलेशन दिखाए, जितना ऊपर गया मेरे को उतना प्रॉफिट हो रहा है call में। सिमिलरली ऑपोजिट क्या होगा, पुट में जितना नीचे जाएगा मेरे को उतना प्रॉफिट होगा। call का मतलब फिर मतलब क्या हो गया, अपसाइड बेटिंग हो गया। पुट का मतलब क्या हो गया, डाउन साइड बेटिंग हो गया।
समझो धीरे धीरे टोन बैठाओ। तो कॉल मतलब क्या होगा, मेरे को लग रहा है मार्केट बहुत जोर ऊपर जाने वाला है, अभी इंडिया का मार्केट ऊपर जाने ही वाला है, इतना पैसा आ रहा है, इतना पैसा आ रहा है, पैसा उड़, पैसा उड़ रहा है, पकड़ने वाला कोई चाहिए, ठीक है, पकड़ने वाला कोई चाहिए, फॉरेन से इतना पैसा आ रहा है। तो अगर हम ये चीज को, I am bullish on the market, bullish मतलब क्या होता है, मैं ऊपर का सोच रहा हूं, बेरिश मतलब क्या होता है, नीचे की तरफ में, ठीक है। बुल मतलब क्या, उसका हॉर्न देखा, बुल बेयर, ठीक है। तो I am bullish on the market. Call मतलब क्या हो गया, अपसाइड बेटिंग। अच्छा, Option सेलर के बारे में आप सोचो, option is a volatility game, क्यों, ठीक है, क्यों? वो जो तुम जो प्रीमियम पे कर रहा है दो सौ रुपया, वो क्या चीज का प्रीमियम है, कभी सोचा है? वो दो सौ रुपया जो है वो क्या चीज का प्रीमियम है, सोचो एक बार। वो दो सौ रुपया बेसिकली होप का प्रीमियम है। होप, होप समझता है, होप क्या होता है, उम्मीद। उम्मीद क्या है, एक पिक्चर में डायलॉग नहीं बोलता है, उम्मीद पे तो पूरी दुनिया कायम है। उम्मीद क्या चीज का है कि मार्केट फाड़ देगा एकदम। उम्मीद इसी चीज का है कि मार्केट फाड़ देगा, उस चीज का तुम दो सौ रुपया दिया है। समझा बात को हम क्या बोल रहे हैं? उम्मीद इसी चीज का है कि मार्केट चालीस हजार जाएगा और उस उम्मीद का तुम दो सौ रुपया दिया है। अब ये जो प्रीमियम है, अब Option सेलर के बारे में बस सोचते हैं, ठीक है, एक बार समझ लो कि Option सेलर है हम लोग, ठीक है। Option sellers maximum, maximum profit is what? Option seller मतलब जो Option बेचा है उसका मैक्सिमम प्रॉफिट क्या हो सकता है, सोच के बताना। दो सौ। तो वो प्रीमियम, वेरी गुड, कौन बोला? हाँ very good, Yash Agarwal, very good, mic off करो। तो Option सेलर का मैक्सिमम प्रॉफिट हो सकता है दो सौ, ठीक है। अब जैसे एक चीज बताते हैं, मान लेते हैं थर्टी सेवन थाउजेंड के केस में, थर्टी सेवन थाउजेंड के केस में हम लोग निकाले थे ना, आठ सौ का प्रॉफिट आ रहा था, तो Option सेलर को कितने का नुकसान हो गया, आठ सौ। थर्टी एट में अठारह सौ, ठीक है, फोर्टी में अड़तीस सौ, थर्टी एट हंड्रेड। अगर मान लो थर्टी फाइव थाउजेंड चला जाता है तो थर्टी फाइव थाउजेंड में उसको दो सौ का प्रॉफिट, ठीक है। अब सोच के देखो, Option सेलर के बारे में सोचो एक बार, पाने के लिए तो कुछ भी नहीं है और खोने के लिए तो कुछ भी, कुछ भी चाह सकता है ना उसका। तो option seller the profit is limited but the losses are unlimited, but still 99% of the time option sellers are the winners. क्यों हम तुमको समझाते हैं, it is a probability game. Probability game हम लोग से अच्छा कोई नहीं समझ सकता है। आज जैसे हम लोग हर दिन घर से निकलते हैं, हम लोग का दिनचर्या नॉर्मल होता है, ठीक है। <clears throat> तो नॉर्मल इवेंट्स हमेशा होंगे, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इवेंट्स बहुत कम टाइम पे होते हैं, ठीक है। आज जब मैंने तुमको, मैंने तुमको जो समझाया अभी कि thirty seven thousand, thirty eight thousand, इस तरीके से मार्केट नहीं बढ़ता है, इस तरीके से मार्केट नहीं बढ़ता है, बात को समझना, ठीक है। मार्केट अपना नॉर्मल पोजीशन में सौ, सौ पॉइंट अप, सौ पॉइंट डाउन, दो सौ पॉइंट अप, दो सौ पॉइंट डाउन, ऐसे ही रहता है, ठीक है। तो जो Option बायर है वो हमेशा चाहेगा कि मार्केट में तूफान आ जाए, तूफान आ जाएगा मतलब क्या है, Option बायर सोचेगा बहुत जोर का Volatility आ जाए मार्केट में, और इंडियन मार्केट में volatility is measured by VIX, V I X, VIX बोलते हैं, इंडिया विक्स बोलते हैं। उससे पता लगता है कि कितना Volatility है मार्केट्स में। तो जितना ज्यादा Volatility, Volatility होगा उतना ही ज्यादा तुम्हारा Option का प्रीमियम भी होगा, ठीक है। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? क्योंकि मान लो एक शेयर है जैसे आईटीसी, वो हिलता ही नहीं है, बैठा रहता है एक जगह में, का प्रीमियम बहुत कम होगा। लेकिन एक शेयर है जैसे तुम्हारा इंडसइंड बैंक, ठीक है, इंडसइंड बैंक हो गया, रिलायंस हो गया, ठीक है, एसबीआई हो गया, ये सब बहुत वोलेटाइल स्टॉक्स है, सबका Option का प्रीमियम ज्यादा होगा because they are more probable कि चीज तुम्हारे फेवर में आ जाए, तो उसका प्रीमियम ज्यादा होता है। समझा बात को? अब समझना, Option सेलर्स का जो प्रॉफिट है वो तो लिमिटेड है, लेकिन फिर भी लोग बेचते क्यों हैं? क्योंकि नॉर्मल वो लोग सोचते हैं। अब Option सेलर क्या सोचेगा? Option सेलर सोचेगा एकदम थम जाए मार्केट, मार्केट एकदम थम जाए, एकदम मूव ना करे। अगर हम लोग Call Option सेलर का बात करें तो उसको प्रॉफिट कब होगा? जब मार्केट ज्यादा मूव ना करे। ज्यादा मूव ना करे मतलब मैंने स्पॉट बोला था, देखो यहां पर लिखा है मैंने, मैंने स्पॉट बोला था थर्टी फाइव फाइव हंड्रेड चल रहा है, ठीक है। एक सिचुएशन बोल रहा हूं, छत्तीस हजार दो सौ, छत्तीस हजार दो सौ, thirty six thousand two hundred, calculate करो तो जो चीज मार्केट में छत्तीस हजार दो सौ में मिल रहा है तुम छत्तीस हजार में देगा, हम तुमसे बाय करेंगे, मार्केट में बेचेंगे, दो सौ का प्रॉफिट, दो सौ का पे ऑफ और दो सौ रुपया प्रीमियम दिए थे। बेसिकली छत्तीस हजार दो सौ क्या है मेरा ब्रेक इवन, ठीक है। तो Option सेलर कब तक बचा हुआ है? छत्तीस हजार दो सौ तक, ठीक है। अब मान लो मार्केट हो जाता है छत्तीस हजार, ठीक है, छत्तीस हजार तुमसे ले मार्केट से ले बात बराबर है, तो एक तरीके से लैप्स हो गया Option, एक्सेस करने का कोई फायदा ही नहीं ना, तुमसे लिए चाहे मार्केट से लिए, बात तो मोटा मोटी बराबर ही है, कुछ फायदा ही नहीं है। तो मेरे को दो सौ का प्रॉफिट हो गया, हम कौन? सेलर, ठीक है। थर्टी फाइव फाइव हंड्रेड, दो सौ का profit, thirty five hundred, thirty, thirty five, thirty five, five, thirty five thousand, दो सौ का प्रॉफिट, थर्टी फोर थाउजेंड, दो सौ का प्रॉफिट। तो when I am selling a call option, my mentality is that the market will not move much on the upside or either it will go down. ये चीज बैठाना बहुत जरूरी है, ठीक है। When I'm selling a call option, my mentality is upside में मार्केट ज्यादा नहीं बढ़ेगा, ठीक है, और अगर बढ़ा भी तो थोड़ा सा बढ़ेगा। थोड़ा सा मतलब कब तक बढ़ सकता है? थर्टी सिक्स दो सौ तक, ठीक है, <clears throat> या फिर नीचे गिरेगा। अच्छा, अब पुट का टोन बैठाते हैं, ठीक है, पुट का टोन थोड़ा बैठाते हैं। पुट में एक एग्जांपल लेते हैं, आईटीसी का एग्जांपल ले लो, ठीक है। मान लो आईटीसी का स्पॉट चल रहा है 250, ठीक है। पुट मतलब क्या होता है? Right to sell. Call मतलब क्या होता है? अपसाइड बेटिंग। पुट मतलब क्या होता है? नीचे जाने से फायदा आएगा, ठीक है। स्पॉट चल रहा है 250, ठीक है। अब पुट क्या होता है? बेसिकली राइट टू सेल होता है। हर चीज का डर होता है इंसान को। देखो पुट में पुट लोग क्यों लेते हैं कि मेरे को डर लग रहा है कहीं मार्केट गिर ना जाए, मेरे को डर किस चीज का लग रहा है? कहीं मार्केट गिर ना जाए, ठीक है। तो अगर मार्केट गिर जाएगा तो मेरे को शेयर में नुकसान हो जाएगा, तो put option basically offsets that losses, ठीक है। Put option basically offsets that losses. अब देखो मैंने क्या बोला, मैं आईटीसी का एक पुट ले लेता हूं 200 का, 200 का पुट मैंने बाय कर लिया, माने 200 के नीचे अगर गया, 200 का पुट मैंने बाय किया है ना, पुट मतलब क्या होता है? राइट टू सेल। आप चीज को समझो, ठीक है। तो 200 का मैंने पुट बाय किया है। अब जैसे <coughs> कॉल में क्या था बताना, कॉल में क्या था, कॉल में क्या था? राइट टू, कॉल में क्या था? Right to buy. अगर मान लो हम देखेंगे, हम कंपेयर करते थे कि मार्केट में क्या हो रहा है और यहां पर क्या हो रहा है, जो कॉन्ट्रैक्ट किए उसमें क्या हो रहा है, ठीक है। अब जैसे इतना इतना नहीं करो, 200 मत करो, इसको ऐसे कर लेते हैं, 240 कर लो इसको, ठीक है, 240 कर लो इसको, 200 तो बहुत दूर हो जाएगा, ठीक है। क्या चाहिए? हाँ बोलो, चलाएं कि बंद करें? बंद कर दो, उससे बंद कर दो, एसी उससे बंद कर दो, हम्म ठीक है। अब ध्यान सुनना, अब मेरे को क्या लग रहा है? राइट टू सेल, ठीक है। तो मैं 200 बहुत नीचे ले लिया था, ठीक है। <clears throat> तो जैसे 240 जो है ये मेरा क्या हो जाएगा? के हो जाएगा। कुछ भी हो, अगर मैंने एक पुट बाई किया है 240 का, इसका मतलब क्या है? प्राइस कुछ भी हो, मेरा मन करेगा तो हम तुमको कितना में बेचेंगे? 240 में। 200 बहुत नीचे हो गया था। अगर मेरा मन करेगा तो हम तुमको कितना में बेचेंगे? 240 में। अब हम तुमको कब बेचेंगे? जब मार्केट में कम में बिक रहा होगा। लेकिन तुम्हारे संग तो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है ना, मेरा हक क्या है? मेरा हक क्या है? मेरा हक क्या है बताइए। नेता वाला फीलिंग आया था लोगों को, मेरा हक क्या है बताइए ना भाई। और मेरा हक है कि हम तुमको 240 में बेचेंगे और तुमको खरीदना पड़ेगा, लेकिन अगर मेरा मन नहीं किया तो ठीक है। और उसी चीज का क्या दे रहे हैं तुमको? प्रीमियम दे रहे हैं, ठीक है। मान लेते हैं <clears throat> कि प्रीमियम आ रहा है मेरा 5 रुपया, प्रीमियम आ रहा है मेरा 5 रुपया। पुट क्या होता है? पुट क्या होता है? राइट टू सेल। मेरा मन करेगा तो हम तुमको एक महीना बाद इतना में बेचेंगे और इस चीज का ये लो पैसा। कितना रुपया दिया? सिक्का, ठीक है, तो 5 रुपए दे दिया, प्रीमियम चला गया। अब हम पुट बाय किए। पुट बाय क्यों किए? क्यों किए पुट बाय? मेरे को डर लग रहा है कि कहीं मेरा शेयर गिर ना जाए, मेरे को डर इस चीज का लग रहा है। अगर मान लो पुट बाय नहीं करते, सोच के देखो, मेरे पास में आईटीसी का 1 लाख शेयर है, ठीक है, जस्ट किडिंग, 1 लाख, एक वो सच मान लिया था भाई, सोच में पड़ गया था, ठीक है। तो मेरे पास आईटीसी का 1 लाख शेयर है, मान लो एक महीना में 50 रुपए गिर जाता है, तो 50 इंटू 1 लाख, मेरे को 50 लाख का नुकसान होगा। लेकिन अब मैंने क्या बाई किया है? Basically it is a hedge against market crashes. ठीक है, अब मैंने 200 तो देखो बहुत नीचे ले लिया। जनरली पीपल क्या करते हैं, थोड़ा दूर का पुट बाय कर लेते हैं। इसका रीजन क्या है? प्रीमियम कम लगता है, प्रीमियम कम लगता है, प्रीमियम कम लगेगा तो क्या होगा, तुमको आउटफ्लो कम होगा। और अगर मान लो बहुत जोर का मार्केट क्रैश हो गया, then it will act as a cushion, मैंने बेसिकली प्रोटेक्ट करेगा तुम्हारा पोर्टफोलियो को Put Option, ठीक है, because it is a right to sell at a specified price. अब एक केस लेते हैं, मार्केट तुम्हारा 260 चल रहा है, आईटीसी का शेयर 260 चल रहा है, बताओ क्या होगा? मार्केट में कितना में बिकेगा? 260। तुमको कितना में बेचने का हक है? तो कहां बेचेंगे? तुमको बेचेंगे क्या? तो Put Option लैप्स, 250 में लैप्स, 240 में लैप्स। अरे क्या मार्केट में बेचेंगे ना, क्यों तुमको बेचेंगे, ठीक है। 235 मार्केट में कितना में बिक रहा है? 235। तुमको कितना में बेच सकते हैं? तो किसको बेचेंगे? तुमको बेचेंगे। तुमको बेच के, बात को समझना, <clears throat> अब तुमको कितना में बेचे? अब एक्चुअल में मार्केट में तो 235 में बिक रहा था, तुमको कितना 5 रुपए पर में बेचे, तो बेसिकली 5 रुपए मेरा पे ऑफ हुआ ना। पे ऑफ कैसे हुआ? क्योंकि जो चीज मार्केट में बिक रहा है 235 में, वही चीज हम तुमको कितना में बेच सकते हैं? असल में पता फिर उस समय हम करेंगे क्या, मार्केट से लेके तुमको बेचेंगे। अरे Put Option का मतलब तो यही हुआ ना, 235 में खरीदे मार्केट से और तुमको बेच दिए, तो 5 रुपए का पे ऑफ हो गया। लेकिन इस चीज के लिए हम तुमको प्रीमियम कितना दिए थे? तो 235 मेरा क्या है, ब्रेक इवन है। अब आगे सोचो, मार्केट क्रैश हो गया, 220 हो गया, 220 हो गया भाई और बहनों, तो 220 में क्या होगा बताना?
हाँ, मार्केट में 220 चल रहा है, हाँ, और 240 में हम तुमको बेचने का क्या रखते हैं, हक। तो मेरे को पे ऑफ कितने का हो गया? सोचो, एक बात सोचो, मार्केट में कोई चीज, आज एक चीज सोचो, रूम के बाहर में कोई चीज 100 में बिक रहा है और रूम के अंदर में कोई चीज 150 में बिक रहा है, तो तुम क्या करेगा? बाहर से खरीद के अंदर में बेचेगा, यही तो आर्बिट्राज है। अब तुम कर रहे हैं, तुम्हारा दोस्त बोलेगा वाह अमन आईफोन 13 प्रो, ठीक है, वाह ऐसा तो बहुत, मैंने वो क्या, क्या काम करते हो, मतलब रूम के बाहर से खरीद के रूम के अंदर में बेच रहे हैं, तो ऐसे करके सब लोग करने लग जाएगा। इसलिए बोलते हैं आर्बिट्राज किल्स आर्बिट्राज। बहुत ही फ्रैक्शन ऑफ सेकंड के लिए होता है। प्राइस डिस्क्रिपेंसी जब होता है ना, आज जैसे पहले बहुत कम लोग बाहर से चाइना से इंपोर्ट करके इंडिया में बेचते थे, अब देखो कितना लोग हो गया है। अब तुम किससे भी बात करो बोलेगा अब ये बिजनेस में उतना वो नहीं रह गया, मार्जिन नहीं रह गया। क्यों? कहीं पर भी अगर एसएनपी दिखेगा तो लोग घुसेंगे ही घुसेंगे, ठीक है। तो अगर मान लो 220 में मार्केट में बिक रहा है तो तुम क्या करेगा, मार्केट से लेगा और उसको बेचेगा, तो तुम्हारा पे ऑफ कितने का हुआ, 20 रुपए का पे ऑफ हो गया। और ये पे ऑफ को कमाने के लिए तुमने कितना प्रीमियम दिया, 5, ठीक है। तुम्हारा प्रॉफिट कितने का हुआ, 15। तो पुट में हम लोग क्या बोल सकते हैं, अब टोन बैठा, पुट में हम लोग क्या बोल सकते हैं, पुट में क्या बोल सकते हैं बोलो, पुट में क्या बोल सकते हैं, डाउन साइड बेटिंग, नीचे जाने से फायदा। कॉल में क्या बोल सकते हैं, अप साइड बेटिंग, ऊपर जाने से फायदा। ध्यान से सुन लेना, ऊपर जाने से फायदा, ठीक है। अब ये सब तो हो गया ना, अब टोन बैठ गया, अब हम तुम लोग को लिखवा देते, लिखो लिखो, सिंपल सिंपल लिखवाएँगे ताकि तुम लोग को एकदम टोन बैठा हुआ रहेगा, ठीक है। इधर देखो, देखो कॉल में इधर, ए रुको रुको रुको, लिखो मत, सी प्लस, ध्यान सुनो, रुको रुको, कुछ नहीं लिखना है, खाली एक छोटा सा चीज लिखना है, लिखो ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, हिंदी में लिखो ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, ठीक है। तो सी माइनस में क्या हो जाएगा बताना, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा, ऊपर जाने से डिफरेंस जाएगा। पी प्लस लिख लो, इधर देखो मेरे तरफ में, नीचे जाने से डिफरेंस आएगा, और पी माइनस में लिख लेना, नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा। पी माइनस में क्या लिखा है नीवा, ठीक है, अब तुम हमको एक बात बताना कि ये जो डिफरेंस हो रहा है ये क्या चीज का डिफरेंस हो रहा है? What is this difference all about? Difference between what? One is the exercise price, जिस रेट पे कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, and one is the share price, basically the spot price at maturity. ठीक है, लिखना मत अब, अब सुनो, अब हम लोग इसमें क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, पे ऑफ में और प्रॉफिट में क्या होता है? पे ऑफ मतलब जो एक बार होता है, माने लाइक बेसिकली डिफरेंस, एंड उसे जब प्रीमियम माइनस करेंगे फिर प्लस करेंगे तो मेरा प्रॉफिट आता है। ठीक है, एक ट्रू एंड फॉल्स बोल रहे हैं, बताना ट्रू या फॉल्स। सारे ऑनलाइन बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे, कमेंट बॉक्स में लिखेंगे ट्रू या false. An option seller's pay off, an option seller's pay off can never be positive. An option seller's payoff can never be positive. I need answers in the chat box. An option seller's payoff can never be positive. An option profit नहीं बोल रहा हूं मैं, अभी समझाया पे ऑफ मतलब क्या होता है, डिफरेंस। ठीक है, an option seller's payoff can never be positive. हाँ, ट्रू, क्या ट्रू या false? True, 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 false, true false दोनों। सोचो ना, an option seller's pay off can never be positive. Radhika बोलो, नाखून खाना हो गया? अगर हो गया तो मेरा भी खा लो। इसके अंदर तुमको चावल, आटा, दाल सब मिलेगा। बोलो ट्रू, बोलो सुमिता, बोलो सिमरन। सब लोग ऑनलाइन में सब लोग बोल रहे हैं ट्रू, बाकी लोग कहाँ हैं? जील बोलो, स्वप्निल, जील ट्रू या फॉल्स? आवाज नहीं आ रहा है झील। True, I don't know sir, okay ठीक है। एक बात सोचो, ऑप्शन सेलर का बात हो रहा है, ठीक है, जो ऑप्शन खरीदा है वो तो उसको तभी एक्सरसाइज करेगा ना जब उसको पे ऑफ में प्रॉफिट आ रहा होगा, नहीं तो वो तो लैप्स कर देगा। तो अगर इस तरीके से तुम लोग सोचता कि ऑप्शन बायर का जो पे ऑफ है वो कभी भी नेगेटिव हो ही नहीं सकता है। पे ऑफ का बात कर रहा हूं, बात को समझो।
तो ऑप्शन बायर कभी ऐसा क्यों एक्सेस करेगा जिसमें उसको नुकसान हो रहा होगा पे ऑफ में? अगर 36,000 का कॉल का अपना जो एग्जांपल था, if it is 36,000 then why he will exercise, he will do it from the market only ना। जो प्रीमियम था वो गया। If it is even 36,100 then the payoff will be 100 and the premium paid is 200. So he is making a loss of 100 but the payoff is positive. So option buyer's payoff is always positive and option seller's payoff is always negative or zero. Getting it clear? Okay. अब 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 एक सम करेंगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। लिखो एग्जाम्पल, ठीक है, ठीक है। Spot Nifty, spot Nifty 17,000, 1 month future 17,100, ठीक है। हम लोग ने एफ प्लस किया है, हम लोग ने एफ प्लस किया है, ठीक है। एक महीना बाद, एक महीना बाद 1 मंथ स्पॉट, एक महीना बाद का जो स्पॉट रेट है वो मैं यहां पर दे रहा हूं, ठीक है। एक महीना बाद का जो स्पॉट है वो मैं यहां पर दे रहा हूं, 16,500, 16,800, 17,000, ठीक है, 17,200, 17,500, ठीक है। अब तुम लोग को ये बताना है कि मेरे को क्या प्रॉफिट होगा, क्या नुकसान होगा। 1 मंथ forward is 7, देखो तुम लोग को एग्जाम में ऐसे करके रेट्स देगा। स्पॉट मतलब क्या होता है? आज का। 1 मंथ forward मतलब क्या? 17,100 पे कॉन्ट्रैक्ट हुआ। ये चीज हमेशा दिमाग में रखना। तुमने स्पॉट नहीं बाई किया, तुमने क्या बाई किया है? Forward बाई किया है, फिर फ्यूचर बाई किया है, ठीक है। तो अब एफ प्लस कितना रेट पे हुआ है, पहले उसको मैं सर्कल कर देता हूं, 17,100 पे हुआ है, ठीक है। अब तुमने बाई कर लिया है तो तुम्हारा क्या हो गया, एक टाइप का ऑब्लिगेशन हो गया, अब तो तुम पीछे नहीं हट सकता है। तो 17,100 और स्पॉट चला गया 16,500, तो बताओ कितने का नुकसान होगा? 600 का नुकसान हो जाएगा, 600 का नुकसान हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट, हाँ जल्दी बोलो, 300 का नुकसान हो जाएगा, फिर 100 का नुकसान हो जाएगा, फिर 100 का प्रॉफिट, सॉरी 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 एक मिनट, एक मिनट।
सौ का प्रॉफिट और यहाँ पर चार सौ का प्रॉफिट। अब तुम लोग को ये तरह से है सर छोटा आदमी है, लॉट साइज होता है पचास का, अब मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है, ठीक है, इस तरीके से। ये एक तुम्हारा था एग्जाम्पल futures पे, ठीक है। अब नेक्स्ट कॉपी कर लेना इसको, हो गया लो कॉपी, हाँ Option पे तो करते हैं। तुम लोग क्या किया है, एक सी प्लस किया है, ठीक है। सी प्लस मतलब क्या होता है, Call Option बाई किया है। तो एक होगा तुम्हारा एक्सरसाइज प्राइस, एक्सरसाइज प्राइस मान लो है थर्टी सिक्स थाउजेंड, स्पॉट तुम्हारा चल रहा है पैंतीस पाँच सौ, ठीक है, और तुमने जो सी प्लस के लिए जो प्रीमियम दिया है वो है डेढ़ सौ रुपया, ठीक है, तुमने प्रीमियम दिया है डेढ़ सौ रुपया, एक महीने का कॉन्ट्रैक्ट है। अब जैसे एक महीने का जो कॉन्ट्रैक्ट है तो वन मंथ स्पॉट, मतलब एक महीने बाद का दाम मैं तुम लोग को डिक्टेट करा रहा हूं, ठीक है, वन मंथ स्पॉट थर्टी फाइव फाइव हंड्रेड, ठीक है, thirty five eight hundred, thirty six thousand, thirty six two hundred, ठीक है, और थर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड, ठीक है, ये मेरा हो गया वन मंथ स्पॉट। अच्छा अब ध्यान सुनो, सबसे पहले यहां पर हम लोग बनाएंगे पे ऑफ। अच्छा रुको, सबसे पहले यहां पर बताएंगे कि एक्सरसाइज हो रहा है कि लैप्स हो रहा है, बताना। थर्टी, एक मिनट रुको, एक जन से पूछूंगा, आदित्य तुम बोलो, एक्सरसाइज होगा कि लैप्स होगा थर्टी फाइव फाइव हंड्रेड पे? क्यों लैप्स होगा, रीजन दो, पूरा अच्छे समझाओ। सर Call Option का मतलब होता है राइट टू बाय, तो जो चीज मेरे को मार्केट में थर्टी फाइव फाइव हंड्रेड में मिल रहा है उसको मैं थर्टी सिक्स थाउजेंड में क्यों खरीदूंगा? भाई तुम ऐसा अगर समझा दिया ना इंटरव्यूअर को, बोलेगा कहाँ से पढ़े हो, और तुम उसको मेरा नाम ले दिया ना तो बोलेगा ओके चलो चलो, मतलब क्या सिलेक्टेड, ऐसे समझाना उसको। हाँ बोलो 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 बोलो, हाँ बोलो। हम्म वेरी गुड, तो अपने यहाँ पर बोल देंगे लैप्स। अच्छा आ, जील बताओ तो थर्टी फाइव एट हंड्रेड में क्या होगा, लैप्स होगा ना एक्सरसाइज होगा? लैप्स, ठीक है। अब बताओ नेक्स्ट, आकाश अग्रवाल बताओ थर्टी सिक्स थाउजेंड में क्या होगा?
36,000 में लैप्स, गुड। 36,200 में एक्सरसाइज, इसमें भी एक्सरसाइज, ठीक है। कॉलम्स याद रखना। पे ऑफ, ए इधर देखो, ए चुन्नू मुन्नू लोग, पे ऑफ, पे ऑफ का मतलब क्या होता है? सी प्लस है ना, तो क्या लिखवाए थे, कोडिंग क्या लिखवाए थे? ऊपर जाने से डिफरेंस आएगा, तो डिफरेंस किसका? स्पॉट माइनस एक्सरसाइज, ठीक है। तो, तो यहां पर तो लैप्स हो गया है, तो जीरो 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 है कि नहीं, ये सुनो। अब एक्सरसाइज छत्तीस दो दो सौ पे एक्सरसाइज, तो स्पॉट चल रहा है छत्तीस दो सौ और एक्सरसाइज प्राइस था छत्तीस हजार, तो दो सौ, ठीक है। यहां पर दो सौ, यहां पर पांच सौ। ए इधर देखो, डिफरेंस कॉल के केस में क्या है? स्पॉट माइनस एक्सरसाइज। पुट के केस में क्या होगा? एक्सरसाइज माइनस स्पॉट। इतना भाई, ये अगर, ये अगर दिमाग नहीं लगा पा रहे ना, तो फिर कुछ बोलने का मतलब नहीं, फिर तो फॉर्मूला से ही जाना पड़ेगा। इसका फॉर्मूला पता है कैसा है? Max S T minus K comma zero. वैसे रटाना चाहे तो हम रटा सकते हैं, लेकिन उसका फायदा नहीं है कोई सब। एक बार हम देख रहे थे यूट्यूब पे, मतलब कल क्लास है तो एक बार देखते हैं, अभी नहीं पिछला टाइम का बोल रहे हैं, क्या पढ़ा रहा है S T minus K comma zero, K minus S T comma zero. हम बोला भाई <laughs> हम अपना ही भूल गया। यहां पर अब आ जाएगा प्रीमियम। तो प्रीमियम तुम्हारा क्या है, सारा ही केस में लगा है, कितना था, और यहां पर क्या आ जाएगा मेरा, हाँ बोलो, तो डेढ़ सौ का नुकसान, डेढ़ सौ का नुकसान, डेढ़ सौ का नुकसान, पचास का प्रॉफिट, साढ़े तीन सौ का प्रॉफिट। फटाफट से इसको कर लो पूरा को। Trisha, is it okay? क्या सोच रही होगी हम क्या बेमतलब का सीएम ले लिए, हम एंजॉय करते आराम से चिल करते, तो ले ली है प्रेशर में, अब सुबह सुबह उठ के पढ़ना पड़ रहा है। नेक्स्ट, पी माइनस किए, क्या तुम बोली उसको बकवास कर रही है सुबह सुबह आके?
अभी तुम बोली राधिका उसको, खाली सुबह सुबह उठ के बकवास कर रहे हैं मेरे साथ। पी माइनस किए हैं, ठीक है, जैसे मान लो 1600, ठीक है, स्पॉट चल रहा है तुम्हारा 1750, ठीक है, 1 मंथ का टाइम फ्रेम है। पी माइनस किए मतलब समझ गया? हाँ, पी माइनस किए मतलब समझ गया, पुट बेचा है तो नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, और डिफरेंस किसका किसका, 1600 का और जो उस समय का जो स्पॉट होगा उसका, ठीक है। और जो प्रीमियम खाया है, खाने का मतलब क्या होता है, लिया है। जो ऑप्शन सेलर होता है उसका मेंटालिटी क्या है कि प्रीमियम खा लिए हैं अब मार्केट थम जाए। जो ऑप्शन बायर होता है बोलता है प्रीमियम दिए मार्केट में तूफान आ जाए। Even if you are a call option buyer, see traders might differ, my opinion is even if you are a call option buyer and the market crashes, then also you will feel good na. The reason is you have not made much losses. Your loss was limited to the premium that you have paid. तो दूसरा का नुकसान होते देख भी खुद को मन में अच्छा लगता है, ठीक है। तो, तो, uh, premium that you have received, basically P minus collected premium is, uh, 50 rupees. Okay, now 1 month spot, let's start from, uh, 1500. So 1500, 1550, 1600, 1550, 1700, 1750. ठीक है, चलो ये हो गया मेरा 1 मंथ स्पॉट। अब इसके बाद में एक्सरसाइज होगा कि लैप्स होगा। अब ध्यान से सुनना, पुट का मतलब क्या होता है, पुट का मतलब क्या होता है, देखो एक्सरसाइज और लैप्स में ना हमेशा यही वाला कॉन्सेप्ट लगाना, राइट टू सेल है। बेसिकली समझना, पुट एक्सरसाइज कब होगा, जब स्ट्राइक के नीचे दाम जाएगा। अब टोन बैठ चुका है, वो सब नहीं समझाने जाएँगे, माइनस माइनस। स्ट्राइक के नीचे जाएगा मतलब पुट एक्सरसाइज। कॉल कब एक्सरसाइज होगा, स्ट्राइक के ऊपर जाने से, ठीक है। तो यहाँ पर स्ट्राइक के नीचे देखो, स्ट्राइक कितने का है, स्ट्राइक 1600 का है, तो 1600 के नीचे कौन कौन सा है, दो है। तो यहाँ पर एक्सरसाइज, एक्सरसाइज, यहाँ पर लैप्स, लैप्स, लैप्स। उसके बाद में नेक्स्ट क्या हो जाएगा मेरा, पे ऑफ। अब ध्यान से सुनो, पुट सेल किए ना तो नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, तो 1600 का एक्सरसाइज 1600 था ना, हाँ तो 1500 हो गया, तो 100 रुपया जाएगा, 50 रुपया जाएगा, कुछ नहीं जाएगा, कुछ नहीं जाएगा, कुछ नहीं जाएगा। ए इधर देखो, इससे पता है क्या समझ में आता है, जब तुम पुट बेच रहे, जब तुम पुट बेच रहे तो तुम ये सोच रहे कि मार्केट गिरे तो बहुत कम से गिरे और या तो फिर बढ़ जाए। तो बढ़ने से तुम दो टाइप का ट्रेड ले सकता है, एक है या तो तुम कॉल खरीद लो या फिर तुम पुट बेच दो, ठीक है। उसके बाद में आ जाएगा तुम्हारा प्रीमियम कलेक्टेड 50 50 50 50 50, ठीक है। यहां पर तुम्हारा आ जाएगा प्रॉफिट लॉस। हाँ तो प्रॉफिट लॉस में क्या लिख सकते हैं बोलना, 50 का नुकसान, 0, 50 50, बोलो समझ में आया? हाँ वही तो लिया ना, स्ट्राइक माइनस स्पॉट ही तो लिया, लॉस है ना, पुट बेचा है, देखिए पुट बेचा है ना, तो पुट बेचा है तो नीचे जाने से डिफरेंस जाएगा, ठीक है। Is it clear everyone? Okay. ओ एक 1750 भी था, बट लैप्स टू थ्री, ठीक है। आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे। Thank you. Next class as per schedule. कब है नेक्स्ट क्लास? हाँ वो पेपर भी का तो ठीक है, जो शेड्यूल है वो तो चले गई, बट हाँ हाँ कोई उसमें रोक टोक नहीं है भाई, हम लोग एकदम पूरा ऑन फॉर्म है आपकी बार, ठीक है। Thank you all of you for joining. I hope so you join in all the classes.